Hello and welcome dear student, I hope I am live and if I am live let me know in the comments. एक बार फटाफट मुझे कमेंट्स में बता दीजिए कि मैं लाइव हूं ताकि मुझे पता चल जाए, राइट? हाय गाइस, आज हम एक ही घंटे के अंदर पूरी और जो आपका एनसीईआरटी है boron family का वो हम कवर कर लेंगे, ठीक है? तो मैं चाहता हूं कि इसका बेनिफिट मैक्सिमम स्टूडेंट्स के पास जाए। तो आप यहां पे एक काम करो, आप यहां पे देख पा रहे हो, एक सेकेंड बेटा, आप यहां पे देख पा रहे हो कि मैं यहां पे एनसीईआरटी बुक खोल रहा हूं आपके लिए, ठीक है ना? एनसीईआरटी बुक क्लास 11th का जो पार्ट टू बुक है, इसका फायदा तभी होगा जब ये बुक आपके सामने हो, राइट? इसका फायदा तभी होगा जब ये बुक आपके सामने हो। तो first of all what you have to do is, first of all you need to just open NCERT in front of you. भाई ये कैसे चलेगा? First of all you need to open NCERT in front of you. Okay, इस पे चलेगा, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूं, सबसे पहले आप काम करिए, open NCERT in front of you, ठीक है ना? ओपन एनसीईआरटी, एनसीईआरटी के बुक आप सामने निकाल लें और जो मैं आपको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बता रहा हूं उसको उस एनसीईआरटी के साइड में लिख लेना। This is one of the best sessions, this is again one of the best sessions. मैं काम करता हूं दोस्त, मैंने क्या है ना टेलीग्राम पे शेयर नहीं किया, मैं एक बार टेलीग्राम पे शेयर कर देता हूं, ठीक है ना? या I forgot to share by the way. Content बनाने में बेटा इतना बिजी होते ना कि मैं, आप लोग शेयर कर दो चारों तरफ यार, आप लोग शेयर कर दो चारों तरफ, आप लोग भी डाल दो चारों तरफ, एवरीबडी, राइट? हम्म, चलो आ जाओ, यहां पे देखते हैं अपन, आ जाते हैं यहां पे। सब लोग डाल दिए क्या? क्या सब लोगों ने अपने अपने जिस जिस ग्रुप में हो सब जगह डाल दिया है क्या? नहीं डाला है ना? फटाफट डाल दो, यो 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 एवरीबडी, फटाफट डालो। मैंने डाल दिया, यहां पे डाल दो, सब सब ग्रुप्स में डाल दो यार। हम्म, चलो फिर स्टार्ट करते हैं अपना। और यहां पे हम पढ़ने वाले हैं अमेजिंग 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 क्लास, ठीक है ना? यहां पे हम करने वाले हैं अमेजिंग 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 क्लास। तो मैं आपको आपका चैट यहां पे देख पाऊंगा और आपसे पूरी इंटरेक्टिव इंटरेक्टिवनेस को अपन बना के रखेंगे, ठीक है? यस, आइए इंटरेक्टिवनेस को बना के देखते हैं। सब डाल दिया? डाउट क्वेश्चंस भी लेंगे, बिल्कुल लेंगे बेटा, जल्दी स्टार्ट करिए, बिल्कुल एकदम स्टार्ट करते हैं। अब मेरे सामने खुला हुआ है, मेरे सामने खुला हुआ है एनसीईआरटी, ठीक है ना? मेरे सामने एनसीईआरटी खुला हुआ है, text book for class 11th आप देख पा रहे होंगे, ठीक है ना? Text book for class 11th। अब अपने को क्या करना है, simply simply what we have to do, एक एक करके अपने को पेज पेज बाय पेज अपने को चलते जाना है, ठीक है ना? पेज बाय पेज अपने को चलते जाना है। मैं आपको ऑलरेडी हाईलाइट करके लेके आया हूं और ये मैं आपको बताऊंगा अभी यहां पे, ठीक है ना? ये मैं चीजें आपको यहां पे बताऊंगा।
हाँ, अब आप देखिएगा जब आप एनसीईआरटी खोलेंगे तो जो आपका प्रीफेस, प्रीफेस है उसमें कुछ इस टाइप से दिखेगा, ठीक है ना। प्रीफेस में कुछ इस टाइप से दिखेगा। आपको जाना है, आपको जाना है यूनिट नंबर 11 के ऊपर, ठीक है ना। आज हम क्या करने वाले हैं आपको मैं बता दूं, आज हम p block कर रहे हैं, right. Everybody just mark these things. मैं आज p block कर रहा हूं और उस p block में complete boron family we will be discussing in 1 hour, ठीक है ना। The most effective session of NCERT on YouTube you will get. अभी आप जब कंटेंट देखोगे तब आपको पता लगेगा, ठीक है। उसके बाद आप देखो अगेन यहां पे मैं 11.1, 11.2, 11.3 सब कुछ पूरा पूरा डिस्कस करने वाला हूं, ठीक है। सब कुछ मैं यहां पे बहुत अमेजिंग तरीके से डिस्कस करूंगा। तो कौन से पेज नंबर पे आपको जाना है तो आप देख लो, यहां पे पेज नंबर भी दिया होगा। Page number is, page number is 291, नहीं सॉरी 307, ठीक है। सब लोग 307 पेज नंबर पे जाते हैं, फटाफट से सब लोग चल जाओ। और एनसीईआरटी की नोट्स बनाने का सबसे अच्छा तरीका पता है क्या होता है? जो एनसीईआरटी के लेफ्ट और राइट साइड में जो मार्जिन्स है ना, इन मार्जिन्स का इस्तेमाल करो। ये ऐसे ही फालतू में पेज वेस्ट नहीं किया हुआ है, इसका कुछ लॉजिक हुआ है देने से पहले। आप लॉजिक को समझो, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्स्ट्रा पॉइंट्स आपको यहां लिखने हैं वो यहां ऐड करने हैं, ठीक है ना। जो भी आपको समझने की चीज है वो आपको यहां ऐड करना है। मैं 307, सब लोग चले जाओ 307, ठीक है ना। ये है बेटा 307 यहां पे आएगा, आई होप 273 अभी। This is 307, I hope hydrogen के जस्ट बाद होगा। Metallurgy, metallurgy, metallurgy 283। Everybody just see this भाई, 287 आजा, 297, 307 आजा, 307 का है सीमेंट, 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 सीमेंट आजा। अब मेरे पास आ गया है यूनिट 11, p block का अपना चैप्टर है, ठीक है। p block का चैप्टर है, बेहद इंपॉर्टेंट चैप्टर है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। कई, कई बार कई जगह ये 315 में मिल सकता है, कई बार यहां लिख सकता है। अब ये एनसीईआरटी अगर आपके सामने खुला है तो देखो कितना मजा आएगा अभी पढ़ने में, देखो कितना मजा आने वाला है अभी आपको पढ़ने में, मैं अभी आपको बताऊंगा। देखो p block elements में सबसे पहले अपने को कहां जाना है, देखो सबसे पहले जो अपना फर्स्ट पैराग्राफ है, जो अपना फर्स्ट पेज है, उसके शुरुआत की 5 लाइंस की हम बात करने वाले हैं। अब इस शुरुआत के 5 लाइन में क्या लिखा हुआ है सो सुनो, जो जो इंपॉर्टेंट है वही मार्क करना है। आप पता क्या करते हो, यहां से लेकर के पूरा 4 लाइन तक रंग दोगे। मैंने कई टीचर्स को भी दिखाया, पूरा रंग देते। भाई एग्जाम में ये रंगा हुआ थोड़ी आएगा, एग्जाम में बेटा वो पॉइंट्स आएंगे जो कि यहां हाईलाइटेड है, और आगे पूरे चैप्टर में, यही नहीं आगे पूरे चैप्टर में है, ठीक है ना। और मैं आपको यही कराने वाला हूं और यही आपको बताने वाला हूं कि how this is going to be very important for you.
I hope दिख रहा होगा आपको। मैं फर्स्ट पैराग्राफ डिस्कस कर रहा हूं किसका, पी ब्लॉक का। I am just discussing the first paragraph of this P block. चलो आओ बेटा यहां पे हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आपको पता है पी ब्लॉक के एलिमेंट्स की definition, basic. Last electron P subshell में जाए तो पी ब्लॉक का एलिमेंट है, सब लोग बोलना भाई, आप अपने सबने पढ़ रखा है ना कि लास्ट इलेक्ट्रॉन कहां जाना चाहिए। सर लास्ट इलेक्ट्रॉन अगर पी ऑर्बिटल में जा रहा है तो फिर क्या वो पी ब्लॉक का एलिमेंट है? Yes, simple. Last electron NP subshell में जा रहा हो तो कहीं से भी एक छोटा सा लिख लो कि लास्ट इलेक्ट्रॉन सर हमारे पास एनपी सबशेल में अगर जा रहा हो तो ये पी ब्लॉक का एलिमेंट है। तो पहला लाइन अपना क्लियर हो, हो गया सब लोग, यस। दूसरा लाइन, पी ऑर्बिटल कितने होते हैं भाई? एस के लिए एक पी एक ऑर्बिटल होता है, पी के लिए तीन ऑर्बिटल होता है, डी के लिए पांच होता है, एफ के लिए सात होता है। यस, तो पी ऑर्बिटल थ्री होते हैं। सो दूसरा पॉइंट जो इंपॉर्टेंट यहां पे दिखा गया है, जो दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको यहां पे दिख रहा है वो ये है कि जो हमारे पास पी ऑर्बिटल्स हैं वो कितने हैं? Sir we have three P orbitals. हमारे पास पी ऑर्बिटल्स कितने होते हैं? सर मेरे पास तीन पी ऑर्बिटल्स होते हैं। मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स भर सकते हैं एक ऑर्बिटल में? In one orbital how many maximum electrons we can fill? Sir एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन्स भर सकते हैं अपोजिट स्पिन वाले। सिमिलरली इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। भाई एक ऑर्बिटल में दो भर सकते हैं तो तीन ऑर्बिटल में छह भर सकते हैं, तो मैक्सिमम में छह इलेक्ट्रॉन्स फिल कर सकता हूं। तो जितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने ही, जितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने ही ग्रुप्स होते हैं। भाई एस में एक ही ऑर्बिटल होता है तो उसमें दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, इसलिए दो ग्रुप होता है। पी में तीन ऑर्बिटल होता है, छह इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं तो छह ग्रुप होता है। डी में पांच ऑर्बिटल होता है, दस इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, इसलिए दस ग्रुप होता है। चलिए, तो यहां तक आपको तीन लाइन तो क्लियर हो गई, तीन लाइन क्लियर हो गई कि इसमें पी ऑर्बिटल हमारे पास तीन है जिसमें आप सिक्स इलेक्ट्रॉन्स भर सकते हैं। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है कि सर मैं यहां पे सिक्स इलेक्ट्रॉन भर सकता हूं, देयरफॉर मेरे पास सिक्स ग्रुप्स हैं। क्लियर ना? आओ यहां पे, तो यही वहां पे लिखा हुआ है बेटा, यही यहां पे लिखा हुआ है कि देखो सर मेरे पास सिक्स ग्रुप्स हैं। ठीक है, एकदम क्रिस्प नोट्स बनाएंगे, एकदम क्रिस्प, और कंटेंट सबसे कम रखेंगे और मार्क्स सबसे ज्यादा रखेंगे। अब आप करते जाओ, यहां से यहां तक हाईलाइट कर लिया, लो भाई ऐसे मार्क्स थोड़ी आएगा, मार्क्स के लिए अपने को स्मार्ट प्ले करना होगा। चलो ना यहां पे आओ, और वो छह ग्रुप कौन कौन से हैं पी ब्लॉक में? तो ग्रुप नंबर तेरह से ग्रुप नंबर अठारह, ये सब हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अगर आपने मेरे लेक्चर्स देख रखे हैं तो ये तो सोने पे सुहागा होगा, नहीं देख रखे पहली बार पढ़ रहे हैं तो भी बहुत अमेजिंग होगा। चलिए ठीक है, तो तेरह से अठारह तो ग्रुप होता है। अब यहां पे आते हैं कि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। अभी अभी आपने देखा, अभी अभी आपने देखा कि सर छह इलेक्ट्रॉन को फिल कर रहे थे, अभी अभी आपने देखा कि छह इलेक्ट्रॉन को फिल कर रहे थे तो हमारे पास छह ग्रुप्स बन रहे थे, तो पहला इलेक्ट्रॉन भरा होगा तो पहला ग्रुप आया होगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन भरने से दूसरा ग्रुप, तीसरा इलेक्ट्रॉन भरने से तीसरा ग्रुप, चौथे से चौथा ग्रुप, पांचवें से पांचवा ग्रुप और छठे से छठा ग्रुप। कहने का मतलब है छह इलेक्ट्रॉन की फिलिंग हो रही है और इसी छह इलेक्ट्रॉन से मेरे दोस्त, इसी छह इलेक्ट्रॉन से आप देखिएगा वी हैव सिक्स ग्रुप। तो छह इलेक्ट्रॉन से छह ग्रुप का मतलब एक इलेक्ट्रॉन से एक ग्रुप, पहले इलेक्ट्रॉन से पहला ग्रुप, दूसरे से दूसरा ग्रुप, तीसरे से तीसरा ग्रुप एंड सो ऑन। यस, अब आप आओ मेरा दोस्त, छह इलेक्ट्रॉन फिल करने के लिए छह ग्रुप बन रहे हैं। अगर मैं पी में पहला इलेक्ट्रॉन भरूं np1 तो it will be boron family, पहला ग्रुप, ग्रुप नंबर 13। अगर मैं np2 कर दूं, दूसरा इलेक्ट्रॉन भर दूं तो this will be carbon family. अगर मैं np3 कर दूं, बात समझ में आ रहा है, अगर मैं np3 कर दूं, देखो वेरी इजी, अगर मैं ns2, एक सेकेंड, यस, अगर मैं बेटा ns2 np1, ठीक है ना, ns2 np1 कर दूं, ns2 np1 कर दूं तो मेरे पास boron family आ जाएगा और मेरे पास boron family का मतलब आ गया सर ग्रुप नंबर 13। अमेजिंग। उसके बाद np2 अगर भरूं, ns2 np2, तो मेरे पास ग्रुप नंबर 14 जो कि carbon family. np3 भरूं तो फिर मेरे पास nitrogen family जो कि ग्रुप नंबर 15, ग्रुप नंबर 16 ऑक्सीजन family, 17 halogen family और inert gas family and so on. ठीक है, यहां तक तो क्लियर है। चलो सर यहां तक बढ़िया, अमेजिंग क्लियर हो गया। यही चीज यहां पे लिखा हुआ है एनसीईआरटी के अंदर, यही चीज एनसीईआरटी में लिखी हुई है कि आप देखो एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है। सर ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो NS2 NP126 है। डाइजेस्टेबल, समझ आ रहा है, चीजें डाइजेस्ट हो रही है, ऐसा ऊपर ऊपर से नहीं जा रहा। देखो आप NS2 NP6, yes, अपन करेंगे इसको। जैसे एक डायलॉग होता था, आपको मैं बता दूं कॉलेज में, वो जो कॉलेज का डायलॉग है वो तो नहीं बताऊंगा, शायद कई लोग समझ जाएं क्योंकि वो वल्गर है और वो थोड़ा सा आप आउट ऑफ द चीज, वो चीज नहीं है जो यहां पे डिस्कस हो पाए। तो वहां पे बोला जाता था, उसको मैं मॉडिफाई कर रहा हूं आपके लिए। तो किसी को भी अगर बोला, मतलब मान लो फ्रेंड्स में ऐसा होता है ना कि किसी को भी अगर मान लो पोक करना हो या परेशान करना हो या थोड़ा उसको चिढ़ाना हो, तो कुछ हॉस्टल में कुछ ऐसे एब्रीविएटिव्स बना दिए जाते हैं जिसमें मोस्ट ऑफ द गाली होता है। बट हाँ, अपन अच्छे लोग हैं, अपन नहीं करेंगे, कॉलेज में जाके अपने आप कर लोगे, ठीक है ना। तो वहां पे एक था नमन, एक लड़का था, दोस्त था मेरे, मेरे दोस्त था, उसका नाम था नमन। तो सब लोग ऐसे उसके नाम भी लेने में बेचारा वो अपना नाम भी बताने में वो शर्माने लगा था, इतना एब्रीवेटिव बन गया था उसके नाम पे। जैसे हम बार बार उसको बोला करते थे जीरो जीरो वन तेरी को नमन, ऐसे कर सकते हैं, तो हम बार बार बोला करते थे। उसी तरह बेटा इसको एनसीईआरटी को ना जीरो जीरो वन इसको नमन कर लिया करो हमेशा से, ठीक है ना, जीरो जीरो वन तेरी नमन। तो समझ लो आप इसको भी ऐसे ही अपने आप को बस डाइजेस्ट करना है, ठीक है, ऐसा लिखा है तो लिखा है, और इसके लिखने के समझने के लिए अपन ने लेक्चर देख रखा है तो सोनों पे सुहागा हो रहा होगा, ठीक है ना। तो जीरो जीरो वन एनसीईआरटी को नमन। तो देखिए कैसे करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज NS2 NP126। देखना बेटा, NS2 NP126, P में पहला इलेक्ट्रॉन जाएगा boron family, दूसरा इलेक्ट्रॉन जाएगा carbon family, तीसरा इलेक्ट्रॉन जाएगा nitrogen family and so on.
अब देखो ये आउटर कॉन्फ़िगरेशन सब में सेम है भाई, NS2 NP1 outer configuration सब में सेम है। मैं आपको थोड़ा सा इसमें समझाना चाहूंगा, ठीक है ना, मैं इसको थोड़ा सा आपको समझाना चाहूंगा। वन सेकेंड, मैं इसको कैसे समझाना चाहूंगा देखना आप। ये क्या कह रहा है सुनो, ये कह रहा है, एक सेकेंड, ये क्या कह रहा है सुनो, थिकनेस को और कम कर लेते हैं ना, यस ठीक है। चलिए, तो ये क्या कह रहा है सुनेंगे। ये कह रहा है सर कि boron की अगर मैं बात करूं और फिर मैं एल्युमिनियम की बात कर लेता हूं, तो दो से एग्जांपल समझाता हूं। One S two, two S two, two P, दो दो चार एक पांच, ठीक है ना। एल्युमिनियम की बात करूं तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P one. अब सुनो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि सर आउटर कॉन्फ़िगरेशन तो सेम है two S two, two P one, outer configuration तो यहां भी सेम है three S two, three P one. कहने का मतलब outer configuration is same N S two, N P one, but inner configuration is different. यहां पे इनर कॉन्फ़िगरेशन हीलियम का है, यहां पे इनर कॉन्फ़िगरेशन नियॉन का है। सिमिलरली नीचे जाएंगे तो इनर कॉन्फ़िगरेशन चेंज होता चला जाएगा, राइट। अब देखो यहां पे यही चीज वो कह रहा है, कह रहा है कि electronic configuration is N S two N P six except for helium, helium के लिए एन एस टू होता है, ठीक है। The inner core however differs, भाई इनर कोर डिफर हो रहा है ना, boron के लिए आप वन एस टू आ रहा है और एल्यूमिनियम के लिए one S two one P six, मतलब कहने का मतलब one S two, two S two, two P six आ रहा है, नियॉन आ रहा है, यस। तो आप देख लो the inner core of the electronic configuration however differs. अब समझते हैं द मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट। अब बात कर रहा है the maximum oxidation state shown by a p block element. किसी भी p block element का मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो सकता है? तो ये जो आपने N S two N P one लिखा है, the sum of N S and N P electrons are the maximum, maximum oxidation state. जैसे carbon family, boron family का बताओ, N S two N P one, तो एन एस टू में कितने हैं दो, एनपी में कितने हैं वन, तो दो प्लस वन कितना हो गया थ्री, जीरो जीरो वन। इस ऑक्सीडेशन स्टेट को नमन। सिंपल बेटा, the maximum oxidation state is NS plus NP electrons का sum. The maximum oxidation state of a p block element is the sum of S and P electrons. Clear हुआ? जैसे carbon family की बात करो NS2 NP2, तो 2 plus 2 that means maximum is 4। The maximum oxidation state is the sum of the NS and NP electrons. यहां तक बात समझ में आई? Yes. Now number of possible oxidation state increases, ये अच्छा कॉन्सेप्ट है। जो number of possible oxidation state है it increases to the right of the periodic table. सुनेंगे, कह रहा है कि हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट तो अपने को पता लग गया, एनएस प्लस एनपी का सम करना है, 0 0 1 अपने को फिर से नमन करना है इसको कि पॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट का मतलब, मतलब और भी तो ऑक्सीडेशन स्टेट होते हैं, जरूरी थोड़ी कि केवल मैक्सिमम पॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट हो। तो पॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे करेंगे? As we go from left से राइट। बेटा जब हम लेफ्ट से राइट जा रहे हैं तो क्या इलेक्ट्रोनिगेटिविटी बढ़ रहा है? सुनना, हम boron पे थे, फिर कार्बन पे गए, फिर नाइट्रोजन पे गए, फिर ऑक्सीजन पे गए, फिर फ्लोरीन पे चले गए, लोअर से हायर इलेक्ट्रोनिगेटिविटी की तरफ जा रहे हैं।
ठीक है, तो जैसे जैसे लेफ्ट से राइट जाना इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रहा है। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगा तो भाई टेंडेंसी टू अट्रैक्ट भी तो बढ़ेगा, और अट्रैक्ट बढ़ेगा इसी वजह से नाइट्रोजन माइनस थ्री भी शो करता है, ऑक्सीजन माइनस टू भी शो करता है, फ्लोरीन माइनस वन भी शो करता है। तो possibility of showing the possible oxidation state increases from right. Periodic table के लेफ्ट से राइट में जाओगे तो पॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स इंक्रीज करने लगेगी। What is 001? 001 NCERT को नमन, सिंपल। इधर आइए, अब आते हैं other oxidation states differ by a unit of two. अब यहां से यहां तक में बस इतना ही इंपॉर्टेंट है, और ध्यान रखें बेटा इससे आगे नहीं आएगा, ये मैं आपको लिख के दे सकता हूं। चलिए फिर कह रहा है कि the other oxidation states differ by a unit of two. Other oxidation states differ by a unit of two का क्या मतलब है भाई? प्लस थ्री होता है boron family का, लेकिन जैसे जैसे नीचे जाओगे क्या प्लस वन शो करने की टेंडेंसी बढ़ती है, इनर्ट पेयर इफेक्ट। भाई इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या कहता है कि जैसे जैसे नीचे जाओगे NH2 वाला इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं करेगा, NH2 inert हो जाएगा, तो केवल NP1 बचेगा। देयरफॉर डिफरेंस ऑफ टू आ गया, प्लस थ्री से प्लस वन आ गया। सिमिलरली carbon family की बात करो तो प्लस फोर और प्लस टू शो करता है, डिफरेंस ऑफ टू आ गया। सिमिलरली nitrogen family की बात करो तो वहां पे प्लस थ्री शो करता है और प्लस अगेन बेटा NH2 का डिफरेंस आ जाएगा। वो NH2 का डिफरेंस आ रहा है, इनर्ट पेयर इफेक्ट NH2 होता है, ठीक है। तो other oxidation states differ by a unit of two. Next table number 11.1 में दिखाया गया है इसको, तो पहले टेबल नंबर 11.1 देख लेते हैं। ये रहा आपके सामने टेबल नंबर 11.1, देख लो गौर से। अब टेबल नंबर 11.1 में क्या क्या है देखो, क्या आपने कॉन्फ़िगरेशन देख रखा है सर? NH2 NP1, दूसरा इलेक्ट्रॉन भरो वो carbon family, तीसरा भरो nitrogen family, चौथा भरो ऑक्सीजन family, पांचवा भरो और छठा भरो। क्लियर है? उसके बाद first member of the group कोई बताने की जरूरत नहीं है। यस, now maximum group की ऑक्सीडेशन स्टेट पूछी गई है, वो भी बेटा मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालोगे सर? एनएस और एनपी के इलेक्ट्रॉन्स को सम करके, एनएस प्लस एनपी के इलेक्ट्रॉन को सम कर दिया, एनएस प्लस एनपी के इलेक्ट्रॉन को सम कर दिया, एनएस प्लस एनपी के इलेक्ट्रॉन को सम कर दिया, एनएस प्लस एनपी के इलेक्ट्रॉन को सम कर दिया। I hope maximum oxidation state clear है। अब आते हैं बेटा other possible oxidation states differ by a unit of two due to inert pair effect. जब इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या है, ये NH2 का इलेक्ट्रॉन इनर्ट हो जाएगा, NH2 का इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं करेगा, that means plus one show करने लगेगा। तो दो का यूनिट से डिस्टर्बेंस आ रहा है ना, डिफर, डिफर हो रहा है ना, तो that means plus one भी शो करेगा, plus three as well as plus one. Similarly carbon plus four और differ by a unit of two, that means plus two भी शो करेगा। I am coming on minus four, wait. तो प्लस फोर और प्लस, प्लस सिक्स और प्लस फोर, प्लस सेवन और प्लस टू, बेटा प्लस एट और प्लस सिक्स, ये यहां तक तो क्लियर है। अब आप मुझे बताइए कार्बन माइनस फोर कब शो करेगा?
कार्बन माइनस फोर कब शो करेगा बेटा? कार्बन माइनस फोर तब शो करेगा जब वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव हो गया, कार्बन हाइड्राइड बना लिया, कार्बन हाइड्रोजन के साथ। In case of hydrides it show minus one, sorry it shows minus four. In case of hydrides it shows minus four oxidation state. Again in case of hydrides NH3 nitrogen minus three show करता है। अगेन ऑक्सीजन family केस में H2O oxygen water plus two show करता है। Again in case of HF it shows minus one, ठीक है, यस। अब आइए अगेन सर ये प्लस टू कब शो करेगा, ये plus three plus one show कब करेगा, ये प्लस फोर और प्लस टू शो, शो कब करेगा। चलिए अगर मैं इसकी ग्राउंड स्टेट की बात करूं, अगर मैं इसकी ग्राउंड स्टेट की बात करूं तो देखो आप सबसे पहले इसकी ओके O2F2 का नाम सुना है आप सब लोगों ने, ऑक्सीजन फ्लोराइड O2F2। तो O2F2 के केस में ये प्लस टू शो करता है, ठीक है ना। सिमिलरली फ्लोराइड्स जब बनाता है ना, फ्लोराइड्स OF2 के केस में आप देखो तो वहां पे भी अगेन ये प्लस वन और प्लस थ्री भी शो करने लगता है। अब देखो वैकेंट डी ऑर्बिटल, जैसे क्लोरीन की बात करो तो HClO3, HClO, HClO2, HClO3, HClO4, chlorine plus one से लेकर के प्लस सेवन सब में बना रहा है, plus one, plus three, plus five, plus seven सब बनाता है, HClO, HClO2, HClO3, HClO4। Clear बेटा? यस। और सिमिलरली प्लस फोर और प्लस टू के कंपाउंड्स हम एक्स्ट्रा पढ़ेंगे जब हम इनर्ट गैस पढ़ेंगे तब, ठीक है ना। नेक्स्ट, यहां तक अपने को क्लियर हुआ, टेबल नंबर 11, 11.1 में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, यस। अब आइए हम वापस अपने ग्राउंड स्टेट पे चलते हैं, 001 इसको नमन करते हैं, टेबल 1.1 हो गया। अब आइए यहां पे ऑक्सीडेशन स्टेट 2 यूनिट लेस, क्या मतलब है सर? इनर्ट पेयर इफेक्ट की बात कर रहा है। ऑक्सीडेशन स्टेट 2 यूनिट कम कैसे हुआ? वो NH2 इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं किया। NH2 इलेक्ट्रॉन कब पार्टिसिपेट नहीं करता है? डाउन द ग्रुप, ठीक है ना। Becomes more stable, oxidation state 2 units less becomes more stable कब? हेवियर एलिमेंट के लिए। डाउन द ग्रुप जाएंगे तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल होने लगता है, समझे? ऑक्सीडेशन स्टेट 2 यूनिट लेस, जो NH2 है उसको निकाल दो, becomes more stable for the heavier elements. Down the group जाओगे, हेवियर एलिमेंट्स की बात करो तो फिर ये मोर स्टेबल की तरफ मूव करने लगता है। मतलब down the group lower oxidation state is more stable. ये कहां से आया था बेटा? इनर्ट पेयर इफेक्ट की कहानी थी ये। ये कहां से आया था? इनर्ट पेयर इफेक्ट से, ठीक है। इनर्ट पेयर इफेक्ट कहता है कि हेवियर एलिमेंट्स के लिए, या फिर इनर्ट पेयर इफेक्ट कहता है कि डाउन द ग्रुप जैसे जैसे नीचे जाओगे, you know oxidation state 2 unit less, मतलब जो NH2 के इलेक्ट्रॉन है 2 यूनिट्स वो कम हो जाएंगे, मतलब lower oxidation state is, lower oxidation state is stable. यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। Down the group lower oxidation state is stable. Now अब सुनो, यहां पहला पेज में अभी तक कोई डाउट है तो पूछ सकते हो।
बहुत मजा आ रहा है नदीम, एब्सोल्युटली करेक्ट, बहुत बढ़िया। हाइब्रिडाइजेशन को एक्सप्लेन करेंगे बट आगे आएगा, हम एकदम पेज बाय पेज चल रहे हैं। नाउ पेज नंबर टू पे आते हैं, टेबल इलेवन पॉइंट वन में तो पूरा क्लियर कर दिया। नाउ मैं फिर से पेज नंबर टू का लेफ्ट साइड आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। क्या एक्सप्लेन कर रहा हूं? पेज नंबर टू का लेफ्ट साइड एक्सप्लेन कर रहा हूं। इस लेफ्ट साइड में टेबल के नीचे वाला पार्ट सबसे पहले, इस लेफ्ट साइड में टेबल के नीचे वाला पार्ट सबसे पहले देखोगे। अब यहां पे क्या कहा जा रहा है गौर से सुनेंगे। Thank you Nadeem, thank you. Now यहां पे आओ, अब यहां फर्स्ट स्टेप में आप पढ़ के देख लेना, कुछ भी चीज इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है ना, कुछ भी चीज इंपॉर्टेंट नहीं है, बस फालतू की बकैती कर रखी है। नाउ यहां पे आते हैं जो इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट है उस पे आते हैं। अरे भाई क्या हो रहा है, पीडीएफ के साथ यही दिक्कत होती है, कोई बात नहीं, हम फाइटर्स हैं, हम कर लेंगे। इधर खड़े हो जाते हैं ना, ज्यादा बेटर है। दिख रहा है ना सब लोगों को, दिख रहा है ना सब लोगों को? Yes. It is interesting to note that, समझेंगे, p ब्लॉक का सेकंड पेज में ये कह रहा है non metals metalloids only in the P block. ओहो, ये तो हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है भाई। p ब्लॉक एक ऐसा ग्रुप है, सॉरी p ब्लॉक एक ऐसा ब्लॉक है जिसके अंदर मेटल्स भी हैं, नॉन मेटल्स भी हैं और मेटलॉइड्स भी हैं। भाई मेटलॉइड्स के नीचे नीचे वाले सब मेटल्स हैं, मेटलॉइड्स के ऊपर ऊपर वाले सारे नॉन मेटल्स हैं, पढ़ रखा है क्या? यस। तो p ब्लॉक एक ऐसा ब्लॉक है जिसमें नॉन मेटल्स मेटलॉइड्स सब है p ब्लॉक के अंदर। बहुत बढ़िया। अब यहां पे एनसीईआरटी गलत कुछ कोट किया हुआ है, इसको थोड़ा सा इसीलिए मैंने रेड किया हुआ है। NCERT has written a wrong statement. In fact जब ये करेक्शन आया था ना, न्यू एडिशन, ये थोड़ा सा पुराना एडिशन है, न्यू एडिशन आया था तो उसमें ये लाइन करेक्ट हो चुकी है, ये मिसप्रिंट एरर है। यहां पे कह रहा है कि the non metallic character decreases down the group. अच्छा सही तो लिखा है भाई, मैंने इंक्रीजेस पढ़ लिया था शायद। नॉन मेटालिक, हाँ बिल्कुल सही है। जैसे जैसे नीचे जाओगे क्या मेटालिक कैरेक्टर बढ़ेगा? सब देखना भाई, as we go down the group size बढ़ेगा, साइज बढ़ेगा तो टेंडेंसी टू डोनेट बढ़ेगा, और टेंडेंसी टू डोनेट बढ़ेगा तो मेटालिक कैरेक्टर बढ़ेगा। तो ये सही लिखा हुआ है कि द नॉन मेटालिक कैरेक्टर, वैसे इसमें ना ये जो पुराना एडिशन था ना उसमें मेटालिक लिखा हुआ था, इस वाले में सही है। चलो यहां पे देखो, यहां पे क्या है, the non metallic character of elements decreases down the group. बेटा नीचे जाने पे मेटालिक बढ़ता है तो नॉन मेटालिक कम होगा ना, ठीक है। नेक्स्ट यहां पे आइए, in fact the heaviest element in P block is most metallic. बहुत सही बात बोल रहा है भाई, जैसे जैसे नीचे जाओगे हेवीएस्ट एलिमेंट मिलेगा, भारी एलिमेंट मिलेगा, एटॉमिक वेट बढ़ेगा। तो जैसे जैसे नीचे जाओगे heaviest element is more metallic. क्यों? साइज बड़ा हो गया, साइज बड़ा होने से डोनेशन अच्छा होता है। अभी अभी समझाया था कि जब साइज बड़ा होगा तो दूरियां बढ़ेंगी और दूरियां बढ़ेंगी तो डोनेट अच्छे से होगा। क्लियर? यस। तो यहां पे आओ बेटा, बहुत amazing, the non metallic character of elements decreases down the group. Non metallic character, अरे यार क्या हो रहा है, ठीक है, चलो, the non metallic character of the elements decreases down the group, ठीक है। P block group is the most metallic in nature, ठीक है ना। एक minute, heaviest element P block group में मोस्ट मेटालिक होता है, जैसे जैसे नीचे जाओगे हेवीएस्ट एलिमेंट मोस्ट मेटालिक मिलेगा। अब यहां पे आओ वापस, थोड़ा सा और नीचे आओ, ठीक है ना, थोड़ा सा अपन नीचे आते हैं, या थोड़ा सा अपन नीचे आओगे, यार ये तो हैंडल करना ही मुश्किल हो रहा है, एक सेकेंड, क्या हो रहा है, हाँ क्या हुआ, कुछ तो हुआ गड़बड़ इसमें, शायद ये वाला मिटक गया, एक सेकेंड रुको, लीव, पेज नंबर 307, फटाफट फटाफट करते हैं, देखो स्पीड, रोबोट की स्पीड से अपन मूव करते हैं। ओ my God, या देखो आपको सीधा पहुंचा दिया boron family के ऊपर। हाँ बहुत बढ़िया, यहां तक हम आ चुके हैं। दूसरा पेज हम देख रहे थे, दूसरे पेज में हमने बोला था, चलो वो मिटक गया, कोई बात नहीं, मिटक गया तो मिटक गया, कोई बात नहीं, हम वापस इसको हाईलाइट कर लेते हैं। आइएगा सब लोग अपने अपने हाईलाइटर में लिखोगे कि सर ये जो नॉन मेटालिक कैरेक्टर है, the non metallic characters, the non metallic character of elements decreases down the group. जैसे जैसे नीचे जाएंगे नॉन मेटल बढ़ेगा और मेटालिक, नॉन मेटल कम होगा और मेटालिक बढ़ेगा, नॉन मेटल डिक्रीज होगा और मेटालिक बढ़ेगा, ठीक है। नाउ इसी को कहा जा रहा है कि जो heaviest element in each P block is most metallic in nature. जैसे जैसे नीचे जाओगे हेवी एलिमेंट मिलेगा, वो और मेटालिक होता चला जाएगा। अब आइए दूसरे में, अब आइए दूसरे में, इन जनरल नॉन मेटल की हायर आयोनाइजेशन एनर्जी होती है एंड हायर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है। कैसे पता चला भाई? लेफ्ट से राइट जाओगे तो नॉन मेटालिक कैरेक्टर बढ़ता है ना। पीरियोडिक टेबल में if you go from left से राइट, यहां पे लिख लो, if you go from left से राइट तो नॉन मेटल मिलेगा आपको, और नॉन मेटल मिलेगा, नॉन मेटल का अब लेफ्ट से राइट जाने पे साइज कम होगा, साइज कम होगा तो आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होगा और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगा। क्लियर? तो as we go from left से राइट, हायर आयोनाइजेशन इंथैल्पी और हायर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, क्या आपको रिलेट कर पाए बहुत अच्छे से? नाउ अब देखो आप यहां पे लिखा गया है, एक मिनट यार, ये इसको हैंडल करने बड़ा मुश्किल हो रहा है, भाग रहा है किधर से किधर, चलो कोई नहीं, यस, हम्म ठीक है। अब यहां पे आओ, थोड़ा सा नीचे, थोड़ा सा नीचे, ये जो मेटल्स होते हैं, क्या आपको यहां तक सब कुछ दिख रहा है? यार, दो उंगली से करो, ठीक है, बिल्कुल सही है, दो उंगली से करता हूं तब मुझे लग रहा है सही है ये, राइट ना? ओके, दो उंगली से करने से सब कुछ सही है। आइए, आई होप यहां तक सबको दिख रहा होगा, ठीक है। चलिए, इन जनरल नॉन मेटल्स जो है वो हायर आयोनाइजेशन एनर्जी शो करते हैं, they have higher ionization energy and higher electronegativity, ठीक है, अभी अभी आपको बताया। नाउ ये कह रहा है कि ये जो हायर आयोनाइजेशन एनर्जी है और ये जो जिनके नॉन मेटल्स हैं वो जनरली मेटल्स और नॉन मेटल्स मिलकर कौन सा बॉन्ड बनाता है, तो आयनिक बॉन्ड। यही पे ये कहा जा रहा है कि the compounds formed by highly reactive non metal with highly reactive metal, metal और नॉन मेटल के बीच में आयनिक बॉन्ड बनता है, metal positive charge cation, non metal negative charge anion, तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज मिलकर आयनिक कैरेक्टर बनाता है। और आयनिक कैरेक्टर बनाता ही कैसे पता चला? क्या आप सब लोगों को पता है कि आयोनिक कैरेक्टर किसी भी बॉन्ड में अगर पता करना है तो that is directly proportional to you know delta E N, more the electronegativity, ठीक है, मोर द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस और more will be the ionic nature. तो जितना ज्यादा डिफरेंस होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज में, जितना ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस होगा उतना ही आयनिक कैरेक्टर होगा, समझ गए? Now come to this point now, यहां तक क्लियर हो गया। नाउ इस इधर आइए, सेकंड पेज के राइट साइड में सब लोग आइए, सेकंड पेज के राइट साइड में देखो, यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है कि the first member of P block differs from the remaining member of the corresponding group in the major respect. सुनो, कह रहा है कि जो फर्स्ट मेंबर है ना सारे, जैसे boron family का first member boron, carbon family का first member carbon, nitrogen family का फर्स्ट मेंबर नाइट्रोजन, ऑक्सीजन का oxygen. The first member of P block differs from remaining members in two major respect. दो तरह से बाकियों से ये अलग है। पहला है फर्स्ट इज द साइज. भाई boron का साइज सबसे छोटा, नीचे जाने पे बढ़ना चालू हो जाएगा। उसी तरह कार्बन का साइज सबसे छोटा, नीचे जाने पे बढ़ना चालू हो जाएगा। जो फर्स्ट ग्रुप फर्स्ट वाले हैं, जो सेकंड पीरियड वाले हैं, ये छोटे होते हैं इन कंपैरिजन टू दूसरा। फर्स्ट इज द साइज, और दूसरा द सेकंड डिफरेंस जो आपके पास आ रहा है, द सेकंड डिफरेंस इज ये जो डी ऑर्बिटल है ना, d orbital in the valence shell of the heavier elements. भाई दूसरा डिफरेंस जो है वो डी ऑर्बिटल का है वैलेंस शेल में। जैसे जैसे नीचे जाओ, जैसे गैलियम की बात करो, फोर्थ पीरियड ऑनवर्ड्स, आप देखो यहां पे लिखा भी होगा starting from third period onwards. Third period onwards का मतलब फोर्थ पीरियड एंड उसके नीचे वाले, तो फोर्थ पीरियड से डी ब्लॉक एलिमेंट स्टार्ट हो जाता है, एफ ब्लॉक एलिमेंट स्टार्ट हो जाता है। अच्छा, डी और एफ ब्लॉक स्टार्ट होता है, इसका मतलब डी में इलेक्ट्रॉन्स भरे जाएंगे, एफ में इलेक्ट्रॉन्स भरे जाएंगे। तो क्या डी और एफ में इलेक्ट्रॉन्स भरे जाएंगे तो पुअर शील्डिंग होगी? यस, तो पुअर शील्डिंग होगा तो साइज वगैरह में डिफरेंस आएगा। ये वही कह रहा है कि भाई जो ऊपर वाले एलिमेंट्स हैं वो डिफरेंस शो करते हैं एज कंपेयर टू द नीचे वाले। भाई एक तो ऊपर वाले का साइज छोटा है, दूसरा नीचे वाले में डी और एफ सबसे आ जाते हैं, डी और एफ के इलेक्ट्रॉन्स आने की वजह से पुअर शील्डिंग होती है। नेक्स्ट यहां पे आओ, नेक्स्ट मैं आपको बताऊं, यस नेक्स्ट मैं आपको बताऊं, यहां पे आओ कि yes the second difference is the d orbital. Now यहां पे आओ आप, अरे भाई मान जा मान जा मान जा, क्या कर रहा है ये, हाँ, उसके बाद देखो थर्ड पीरियड एलिमेंट्स जो है, in contrast the third period elements के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होती है। सुनो, थर्ड पीरियड एलिमेंट्स के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है। थोड़ा सा ऊपर से छूट गया, यहां आओ। boron जो है, boron it forms, boron forms four bonds. Boron maximum four covalence show कर सकता है। क्यों? क्योंकि boron के पास सर एक तो तीन ऑर्बिटल है, boron के पास एक तो तीन ऑर्बिटल है। मैं कहां दिखूं, मैं आपको लिखता हूं, एक सेकेंड। देखो boron की अगर मैं बात करूं तो boron में क्या होता है, one S two S two P, दो one S two S two P one. तो यहां पे boron क्या हो सकता है, मैक्सिमम सर एक्साइटेड स्टेट के अंदर इतने बॉन्ड बना सकता है, two S two two P one है ना, तो मैक्सिमम boron इतने बॉन्ड बना सकता है, तीन। मैक्सिमम तीन बार पेयरिंग करके मैक्सिमम तीन बॉन्ड यहां पे दिख रहा है। But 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 we have one vacant d orbit, we vacant orbital, vacant p orbital. हमारे पास एक वैकेंट पी ऑर्बिटल भी है। और बेटा इस वैकेंट पी ऑर्बिटल की वजह से एक और कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन सकता है क्या? बेटा कोऑर्डिनेट बॉन्ड क्या होता है, एक लोन पेयर और एक वैकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए। तो अगर सामने वाला मान लो वाटर है, तो क्या वाटर के ऊपर लोन पेयर है ऑक्सीजन के पास? यस। और इसके पास खाली कमरा है, तो जब भी एक में लोन पेयर हो दूसरे में खाली ऑर्बिटल हो, तो क्या ये ओयो रूम्स का फीलिंग होगा? यस। तो सिमिलरली boron जो है तीन बॉन्ड तो ऐसे बना रहा है और एक बॉन्ड वैकेंट ऑर्बिटल की वजह से बना रहा है, तीन बॉन्ड तो ऐसे बना रहा है और एक बॉन्ड वैकेंट ऑर्बिटल की वजह से बना रहा है। तो boron जो है मैक्सिमम चार बॉन्ड बना सकता है टू एस की मदद से और टू पी की मदद से। टू एस और टू पी मिलके तीन बॉन्ड बनाएंगे और टू पी का एक ऑर्बिटल मिलके वैकेंट ऑर्बिटल बनाएगा। Clear? Yes, vacant p orbital. Now अगर मैं एल्यूमिनियम की बात करूं, जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं थर्ड पीरियड एलिमेंट्स, जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं मेरे दोस्त, थर्ड पीरियड एलिमेंट्स के पास वैकेंट थ्री डी ऑर्बिटल है। अब वैकेंट डी ऑर्बिटल है तो अपना एक्सपेंड कर सकता है ऑक्टेट, तो इसलिए बेटा ये छह बॉन्ड तक बनाए जा सकते हैं। देखो यहां पे, ठीक है ना, अगर इसके पास वैकेंट थ्री डी ऑर्बिटल है तो ये अपने ऑक्टेट को एक्सपेंड कर सकता है और ये छह बॉन्ड बना सकता है। boron कितना बना सकता है? Only four, B F four minus. क्यों? क्योंकि इसके पास मैक्सिमम पी, एक पी ऑर्बिटल खाली है और तीन तो बॉन्ड बन रहे हैं, तो तीन प्लस एक चार। लेकिन यहां पे एल्यूमिनियम के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है, देयरफॉर अपना ऑक्टेट एक्सपेंड किया और ये छह बॉन्ड तक बना सकता है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। यस, थोड़ा सा और नीचे आपको लेके चलते हैं, और नीचे जब जाओगे तो दूसरा डिफरेंस यहां पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना, दूसरा डिफरेंस यहां पे देखने को मिलेगा। Clear? The first member of the group differs from the heavier members by multiple bonds. अब सुनो यहां पे क्या मतलब है।
भाई फर्स्ट मेंबर्स क्या है सर? क्या है फर्स्ट मेंबर जो है स्मॉल साइज के हैं, boron हो, कार्बन हो, नाइट्रोजन हो, ऑक्सीजन हो, फ्लोरीन हो, ये सारे स्मॉल साइज के हैं। और स्मॉल साइज का मतलब ओवरलैपिंग अच्छा, तो ओवरलैपिंग अच्छा तो बॉन्ड अच्छा बन सकता है, यस। और जैसे जैसे नीचे जाएँगे तो साइज बड़ा हो जाएगा, और बेटा अगर साइज बड़ा हो जाएगा तो ओवरलैपिंग कमजोर, तो मतलब बॉन्ड नहीं बन पाएगा अच्छे से, यस। तो यही कह रहा है कि the first members differs from the heavier members in the ability to form p pi p pi multiple bond. भाई जैसे कार्बन जो है, अब देखो कार्बन डबल बॉन्ड भी बना सकता है, कार्बन ट्रिपल बॉन्ड भी बना सकता है। सिमिलरली अगर मैं ऑक्सीजन की बात करूँ तो ओ डबल बॉन्ड ओ बना सकता है। सिमिलरली अगर मैं नाइट्रोजन की बात करूँ तो एन ट्रिपल बॉन्ड एन बना सकता है। ये बना सकता है, लेकिन अगर मैं वही सल्फर की बात करूँ तो सल्फर एस मतलब ये इस तरह से नहीं एग्जिस्ट करता, सल्फर एस एट के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। अगर मैं सेलेनियम की बात करूँ तो डबल बॉन्ड नहीं बना सकता, टेलुरियम की बात करूँ डबल बॉन्ड नहीं बना सकता, ठीक है। तो छोटे जो साइज हैं वो बॉन्ड बना सकते हैं, जैसे जैसे नीचे जाएँगे बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी कम होती चली जाएगी, ठीक है, यस। आप देखो यहाँ पे लिखा हुआ है similarly N N triple bond N बन सकता है, कार्बन और ऑक्सीजन आपस में मिलकर बॉन्ड बना सकते हैं, ठीक है ना। कार्बन और ऑक्सीजन ये दोनों आपस सेकंड पीरियड वाले आपस में मिलकर बॉन्ड बना सकते हैं, कार्बन नाइट्रोजन भी आपस में मिलकर बॉन्ड बना सकते हैं, सिमिलरली नाइट्रोजन और ऑक्सीजन भी आपस में मिलकर बॉन्ड बना सकते हैं। बट जैसे जैसे नीचे जाएँगे पाई बॉन्ड फॉर्मिंग टेंडेंसी कम हो जाएगी, ठीक है। जैसे जैसे नीचे जाएँगे पाई बॉन्ड फॉर्मिंग टेंडेंसी कम हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर? यस। नाउ यहाँ पे आओ, नाउ यहाँ पे आओ, this type of pi bonding, ये जो this type of pi bonding है, ये जो डबल बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी है, ये हेवियर एलिमेंट्स में शो नहीं होती है। जैसे जैसे नीचे जाओगे हेवियर एलिमेंट्स में पाई बॉन्ड नहीं बनेगा। क्यों? साइज बड़ा हो गया ना बेटा, साइज बड़ा होने से ओवरलैपिंग कमजोर हो गया ना बेटा। जीरो जीरो वन करो इसको नमन एक बार फटाफट, जीरो जीरो वन कर लो इसको नमन एक बार फटाफट से, यस देख लो। अब आओ वापस, the heavier elements form pi bond, जरूर बनाते हैं पाई बॉन्ड, लेकिन वो p pi p pi bond नहीं बना पाते क्योंकि हेवियर एलिमेंट्स के पास डी ऑर्बिटल है। जैसे जैसे नीचे जाएँगे हमारे पास वैकेंट डी ऑर्बिटल आएगा, थर्ड पीरियड ऑनवर्ड्स हमारे पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है, तो थर्ड पीरियड ऑनवर्ड्स वो पी पाई पी पाई ना बना के पी पाई डी पाई बनाना फॉर्म करता है, और पी पाई डी पाई भी नहीं, डी पाई डी पाई भी फॉर्म करता है। सुनो, थोड़ा सा पी पाई पी पाई और डी पाई पी पाई में कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए मैं वापस आपको लिख के बताता हूँ। सुनो, आपके पास सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, तो भाई सेकंड पीरियड के पास केवल पी ऑर्बिटल होता है, तो सेकंड पीरियड वाले बेटा p pi p pi form करेंगे, ठीक है, यस। लेकिन थर्ड पीरियड ऑन ऑनवर्ड्स, इससे नीचे जो आपके थर्ड पीरियड ऑनवर्ड्स हैं, या फिर आप बोलो जिस जो हेवियर एलिमेंट्स हैं, थर्ड पीरियड ऑनवर्ड्स हैं, या फिर आप बोलो जो हेवियर एलिमेंट्स हैं, वो हेवियर एलिमेंट्स के पास क्या होगा, डी ऑर्बिटल होगा। तो ये क्या बनाएँगे, पी पाई डी पाई।
या फिर और it can form d pi d pi, दोनों ही बना सकते हैं। यही एनसीईआरटी लिख रहा है, ठीक है ना, यही एनसीईआरटी लिख रहा है। थोड़ा सा आपको गौर से पढ़ाऊंगा, देखिएगा ये क्या कह रहा है। The heavier elements form pi bonds, ठीक है ना, जैसे कि डी पाई पी पाई, दिख रहा है क्या? The heavier elements form pi bond, जैसे कि डी पाई पी पाई और डी पाई डी पाई, दिख रहा है बिल्कुल अच्छे से? यस भाई, ये भी पाई बॉन्ड बना रहा है, वो भी पाई बॉन्ड बना रहा है, बट स्मॉल साइज होने की वजह से P pi P pi bond strong है। जैसे जैसे नीचे जाएंगे साइज बड़ा होगा, साइज बड़ा होने से ओवरलैपिंग कमजोर हो गया और ओवरलैपिंग कमजोर होने से ये वीक हो गया, D pi P pi weak हो गया, D pi D pi weak हो गया, ठीक है ना। नेक्स्ट, अब आइए सुनिए और समझते, मजेदार वे में समझिएगा, सुनिएगा, ठीक है ना। यस, यहां पे देखो तो d orbitals are of higher energy, d orbitals की एनर्जी हाई होती है और जिनका एनर्जी हाई उसकी स्टेबिलिटी कम। यही वो है कि पी पाई पी पाई की एनर्जी कम है, डी पाई की और डी पाई पी पाई की एनर्जी हायर हो गई। और अगर ये एनर्जी हायर हो गई तो क्या ये लेस स्टेबल होंगे? बेटा अगर इनकी एनर्जी हाई हो गई तो क्या ये लेस स्टेबल होंगे? बिल्कुल, ठीक है ना। Then P pi P pi less stable होंगे then d pi p pi. However, सुनिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, however heavier elements, heavier elements का जो कोऑर्डिनेशन नंबर है, the coordination number of the heavier elements may be higher. अब सुनोगे क्या मतलब है, क्या मतलब है सुनोगे, कोऑर्डिनेशन नंबर का क्या मतलब है, कितने बॉन्ड बना रहा है दैट इज कोऑर्डिनेशन नंबर यहां पे, ठीक है ना, कितने बॉन्ड बना रहा है दैट इज कोऑर्डिनेशन नंबर। अब सुनो यहां पे, एक्चुअली यहां पे ना कुछ हाईलाइट खराब हो गया, बट कोई बात नहीं, वापस मैं आपको यहां पे कराता हूं। देखो जैसे मैं NO3 minus की बात कर रहा हूं तो बेटा यहां पे थ्री कोऑर्डिनेशन नंबर बन रहा है। सिमिलरली आप अगर PO4, PO4 minus three की बात करो तो यहां पे कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है। भाई ये कह रहा है कि NO3 minus में ये सेकंड पीरियड का है तो ये पी पाई पी पाई बनाएगा, लेकिन फास्फोरस में सर वो है डी डी ऑर्बिटल है, थर्ड पीरियड है, तो ये डी पाई पी पाई बनाएगा, फास्फोरस वाला डी पाई पी पाई बनाएगा, डी पाई पी पाई, ठीक है ना, फास्फोरस का डी, ऑक्सीजन का P, d pi p pi. यहां पे नाइट्रोजन भी सेकंड पीरियड का, ऑक्सीजन भी सेकंड पीरियड का, दोनों का पी ऑर्बिटल है, पी पाई पी पाई, ठीक है। कह रहा है कि ये पी पाई पी पाई बनाएगा, ये स्टेबल बॉन्ड है, ये स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, ये डी पाई पी पाई बनाएगा, ये स्टेबल नहीं है, वीक है। अब इससे हुआ क्या सर, यहां पे तीन कोऑर्डिनेशन नंबर बन रहा है, देखो ना नाइट्रोजन तीन ऑक्सीजन से बॉन्ड बना रहा है, लेकिन फास्फोरस यहां पे चार कोऑर्डिनेशन नंबर शो कर रहा है, दैट मींस यहां पे चार बॉन्ड बना रहा है। हो सकता है कि as we go down the group stability decrease हो रहा है, बट बॉन्ड ज्यादा बन रहे हो, पॉसिबल है ऑब्वियसली, जी नीचे जाएंगे तो डी ऑर्बिटल बढ़ेगा तो बॉन्ड ज्यादा बनेगा ही। कंफ्यूज करने के लिए लिखा हुआ है और कुछ नहीं, ठीक है। नाउ अब यहां पे क्या होता है, यहां से आपका पैराग्राफ यहां तक कंप्लीट हुआ, ठीक है ना। नाउ वापस आते हैं यहां पे, अब वापस आते हैं यहां पे ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट्स boron family की हम बात करें, ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स boron family की हम वापस यहां पे बात करें, ठीक है। देखिएगा गौर से, गौर से इसमें देखना यह है कि एल्यूमिनियम जो है बेटा ये मेटल है। boron के बारे में यहां पे लिखा गया है कि boron is a typical non metal. देख लें, एनसीईआरटी कहता है नॉन मेटल है तो नॉन मेटल है। इनफैक्ट एनसीईआरटी यहां कहता है नॉन मेटल, और अगर पीरियोडिक टेबल का पहला पीरियोडिक टेबल चैप्टर खोलो और पहला जो उसका उनका टेबल दिया गया है उस टेबल में उन्होंने boron को मेटलॉइड बोला हुआ है। तो आप अगर p ब्लॉक के रेस्पेक्ट में क्वेश्चन है तो आप p ब्लॉक को नॉन मेटल ही मानोगे। नेक्स्ट, एल्यूमिनियम एक मेटल है, हमने भी बता रखा है सर, एल्यूमिनियम एक मेटल है, क्लास में डिस्कस कर रखा है। उसके बाद गैलियम, इंडियम और थैलियम ये क्या है, मेटालिक नेचर है, ठीक है ना। गैलियम, इंडियम, थैलियम ये सारे मेटालिक नेचर है, boron को छोड़ के बाद बाकी सारे मेटल्स हैं, ठीक है। यस, boron को छोड़ के बाद बाकी सारे मेटल्स हैं। Now next paragraph, next paragraph, अब यहां पे थोड़ा सा गौर से देखने वाली बात है, ठीक है ना, यहां पे थोड़ा सा गौर से देखने वाली बात या ओके, सब लोग इस पैराग्राफ को थोड़ा सा गौर से देखेंगे, इस पैराग्राफ को सब लोग थोड़ा गौर से देखेंगे, बड़े प्यार से देखेंगे, ठीक है ना। अरे यार क्या हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, यहां पे देखेंगे। यहां पे ये कह रहा है कि boron जो है, boron is a rare element, लेकिन कहां कहां पाया जाता है boron? तो बेटा बोरिक एसिड में और बोरेक्स में। यहां पे देखो ये कहां कहां पाया जाता है, तो ऑर्थोबोरिक एसिड में और फिर साथ में मेरे पास बोरेक्स में, ठीक है ना। जहां हाईलाइट कर रहा हूं बस वही हाईलाइट करें, ठीक है ना। और बोरेक्स का फॉर्मूला Na2B4O7.10H2। किसको किसको आपने हॉट सिंदूर वाली लड़की का वो ट्रिक देखा हुआ है बोरेक्स का, ठीक है। तो आप देखो ऑर्थोबोरिक एसिड है और मेरे पास बोरेक्स है। साथ में एक फॉर्मूला जो लोग छोड़ देते हैं वो है बेटा करनाइट का। This is what kernite. एक और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में आपने पढ़ा है carnallite, that is something different. KCl dot MgCl dot six H two, वो अलग है। ये करनाइट है, करनाइट से भी बोरेक्स मिलता है। तो तीन कंपाउंड है जहां से बोरेक्स मिलता है, ऑर्थोबोरिक एसिड, बोरेक्स और फिर आपके सामने करनाइट, ठीक है। अब कुछ भी नहीं करना है, इस बोरेक्स में से 10 मॉलिक्यूल यहां पे है ना वाटर, यहां पे बस 4 मॉलिक्यूल वाटर कर दो, करनाइट बन जाता है। बोरेक्स में से 6 वाटर मॉलिक्यूल निकाल दो, करनाइट बन जाता है। तो यहां तक क्लियर हुआ? यस। अब ये इंडिया में कहां कहां मिलता है पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, नहीं आते एग्जाम में। और क्या आता है सर एग्जाम में? एग्जाम में आता है बस नीचे के स्टेटमेंट और आपको इंपॉर्टेंट है यहां पे, नीचे का स्टेटमेंट ये इंपॉर्टेंट है बेटा देखना कि इसके दो आइसोटोप होते हैं, ठीक है ना। boron के दो आइसोटोप होते हैं, एक तो boron 10 और एक boron 11। boron 11 81% है, boron 11 ज्यादा पाया जाता है boron 10 के कंपैरिजन में। यहां तक कोई डाउट नहीं है, ठीक है सर। तो boron का कहां कहां से पाया जाता है और फिर boron के आइसोटोप्स के बारे में बात कर ली।
ठीक है। boron के बाद अब हम चलते हैं एल्यूमिनियम के ऊपर। ये जो हमारा एल्यूमिनियम है ये मोस्ट एबंडेंट मेटल है। अगर कोई पूछे कि सबसे ज्यादा पाया जाने वाला मेटल कौन है तो वो एल्यूमिनियम है, ठीक है। उसके बाद अर्थ में कितना कितना पाया जाता है, बिल्कुल नहीं जरूरत है, बिल्कुल नहीं जरूरत है। अब ये एक मेटलर्जी का एक पॉइंट आ जाता है, वो भी अपन साथ में देख ही लेते हैं, ठीक है ना, वो भी अपन साथ में देख ही लेते हैं। एल्यूमिनियम क्या है सर? मोस्ट एबंडेंट मेटल है, बहुत अच्छी तरीके से यहां तक क्लियर हुआ। Now aluminium के अंदर जो एल्यूमिनियम जो है वो बॉक्साइट का फॉर्मूला होता है Al two O three dot two H two O, and cryolite का फॉर्मूला होता है बेटा N A three A L F six. ये फॉर्मूले जितने भी हैं, जैसे बोरेक्स का हो गया, कर्नाइट का हो गया, आपके पास बोरिक एसिड का हो गया, या फिर क्रायोलाइट का हो गया, ये सब अगर आपने एक पेज में लिख के और boron family के एनसीईआरटी के फर्स्ट पेज में स्टेबल कर दिया है तो लास्ट दिन में आप देख पाओगे, ठीक है ना। इसी तरह से कुछ कुछ करते रहना है बेटा एग्जामिनेशन के लिए, राइट, सिलेक्शन हो के रहेगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मिनरल्स हैं किसके? एल्यूमिनियम के, ठीक है। और इंडिया में कहां पाया जाता है, बिल्कुल नहीं पूछा जाता है। इंडिया में कहां होगा, कहां होगा, बिल्कुल नहीं पूछा जाता है। नाउ अब आपसे पूछा गया है, यहां पे आइए, the atomic physical and chemical properties of the elements are discussed below. अब एटॉमिक फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज हम डिस्कस करते हैं। यहां से सारा कुछ आपका जाना हुआ है, बस मैं आपको वापस आपको बता रहा हूं, देखिएगा, सुनिए, यहां से आपको सब कुछ जाना हुआ है एक्चुअली। एटॉमिक रेडियस की सबसे पहले चर्चा करते हैं, एटॉमिक रेडियस की सबसे पहले चर्चा करते हैं। भाई down the group atomic radius कम होता है कि ज्यादा? डाउन द ग्रुप बेटा एटॉमिक रेडियस के लिए ऐसे ध्यान रखें, एटॉमिक रेडियस के लिए ऐसे ध्यान रखें, डाउन द ग्रुप जाने पे एटॉमिक रेडियस डिक्रीज होगा, समझे बेटा? Down the group atomic radius decrease होगा, वेरी गुड, यस, डाउन, बहुत बढ़िया बेटा, down the group atomic radius increase होगा। समझ में आ रहा है? एकदम सो रहे हो, हां हां कर रहे हो भाई, इंक्रीज होगा, ऐसे ऐसे टेस्ट कर रहा था और आप फेल हो गए टेस्ट में। देखो इधर देखो फिर से भाई, ऑन मूविंग डाउन, जैसे जैसे मैं नीचे जा रहा हूं, on moving down atomic radius is expected to increase. हम तो ऐसा ही मान के चलते हैं ना कि डाउन द ग्रुप सब लोग फैल जाते हैं, आप लोग भी फैले हुए हैं डाउन द ग्रुप, राइट? समझ पा रहे हो क्या डाउन द ग्रुप फैल रहे हो साइज? यस, आपका भी साइज फैल रहा है, ग्रुप का भी साइज फैलता है। चलिए, तो on moving down atomic radius is expected to increase, expected to increase, ऐसा माना जाता है कि इंक्रीज होगा, बट होगा कि नहीं होगा लेट्स सी। आपको पता है boron family के अंदर, आप सब लोगों को पता है boron family के अंदर क्या होगा। यहां पे आइए, थोड़ा सा राइट साइड में जो हमें रफ वर्क दिया गया है उसका हम इस्तेमाल कर लेते हैं। आइए बेटा, राइट साइड में जो रफ वर्क दिया गया है, सर boron है मेरे पास, एल्यूमिनियम है मेरे पास, गैलियम है मेरे पास, इंडियम है मेरे पास, थैलियम है। क्या boron सेकंड पीरियड का है, क्या ये थर्ड पीरियड का है, क्या ये फोर्थ पीरियड का है, क्या ये फिफ्थ पीरियड और सिक्स्थ पीरियड का है?
क्लियर? अब बेटा ये जो गैलियम है ये फोर्थ पीरियड का है क्या? और बेटा फोर्थ पीरियड में डी ब्लॉक स्टार्ट हो जाता है, तो इलेक्ट्रॉन क्या डी सबसेल में जाएगा और डी सबसेल की पुअर शील्डिंग होती है। कहानी समझ में आई? जीरो जीरो वन करेंगे नमन, सुनिएगा इसको बड़े प्यार से। बेटा ये है फोर्थ पीरियड, फोर्थ पीरियड में डी ब्लॉक आता है और डी ब्लॉक आने से डी सबसेल की पुअर शील्डिंग लग जाती है। डी ब्लॉक की पुअर शील्डिंग की वजह से साइज कम हो जाता है। डी ब्लॉक की पुअर शील्डिंग की वजह से एटॉमिक जेड इफेक्टिव बढ़ जाता है, जिससे साइज कम हो जाता है। डी ब्लॉक की पुअर शील्डिंग की वजह से जेड इफेक्टिव बढ़ गया, साइज कम हो जाएगा। Similarly my dear student, thallium sixth period में है, जीरो जीरो वन फिर से नमन, थैलियम सिक्स्थ पीरियड में है और सिक्स्थ पीरियड में मेरे दोस्त क्या होता है? F block elements. F block की फिर से पुअर शील्डिंग लगेगी क्या? तो क्या फिर से जेड इफेक्टिव बढ़ेगा क्या? क्या फिर से साइज कम हो जाएगा क्या? यस। तो गैलियम और एल्यूमिनियम की साइज में कमी आ जाती है भाई, it is expected to increase. बेटा आपका भी साइज ऐसा ही है, down the group size increases, समझ रहे हो? आपका भी कुछ ऐसा ही है, एक सेकेंड, यस, आपका भी कुछ साइज ऐसा ही है। लेकिन क्या होता है बेटा, डी ब्लॉक की पुअर शील्डिंग, एफ ब्लॉक की पुअर शील्डिंग, साइज कम होने लगते हैं। तो सुनेंगे यही उसको समझाया हुआ एनसीईआरटी ने क्या समझाया हुआ है। On moving down the group atomic radius is expected to increase, but atomic radius of gallium, देखो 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 प्यार से, atomic radius of gallium is less than that of aluminium. भाई गैलियम में पुअर शील्डिंग हो गई ना, तो गैलियम का साइज छोटा हो जाता है। भाई होना चाहिए था बड़ा, बट हो गया छोटा, ऐसा क्यों हुआ? जीरो जीरो वन गैलियम को नमन, क्योंकि इसमें पुअर शील्डिंग लग गई। आइए नेक्स्ट, अब कह रहा है कि ऐसा क्यों हुआ, ठीक है ना, ये एनसीईआरटी भी समझाने की कोशिश कर रहा है कि ऐसा क्यों हुआ। एनसीईआरटी कह रहा है कि सर गैलियम के केस में टेन डी इलेक्ट्रॉन्स आ गए, यही तो हमने बोला है, गैलियम फोर्थ पीरियड का है, फोर्थ पीरियड में डी इलेक्ट्रॉन आएगा और डी इलेक्ट्रॉन की पुअर शील्डिंग होती है, एनसीईआरटी को नमन। और डी डी ब्लॉक की अगर पुअर शील्डिंग होती है तो क्या होगा बेटा, इसका न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज हो जाएगा और साइज डिक्रीज हो जाएगा। इसका न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होने की वजह से साइज डिक्रीज हो जाएगा। एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। यस, एल्यूमिनियम का साइज बड़ा हो जाता है एज कंपेयर टू गैलियम, बहुत बढ़िया। यस, तो you can see also gallium का 135 पिकोमीटर होता है और एल्यूमिनियम का बड़ा होता है 143 पिकोमीटर। आपको ये वैल्यूज बिल्कुल नहीं याद रखनी है, ठीक है। और इंडियम और थैलियम एक एक्स्ट्रा नॉलेज ये ले लीजिए कि इंडियम और थैलियम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इक्वल होते हैं, ठीक है ना। होना चाहिए था थैलियम को बड़ा, but poor shielding of F बराबर बराबर कर देता है। नेक्स्ट, अब आपको यहां तक एटॉमिक साइज में इससे ज्यादा नहीं पूछा जाता, ठीक है ना। अब आइए आयोनाइजेशन एंथैल्पी। आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या होता है? आयोनाइजेशन एंथैल्पी साइज का उल्टा ऑर्डर होता है क्या यार? सबने सुन रखा है साइज का उल्टा ऑर्डर होता है क्या? यस, zero zero one NCERT ionization energy को नमन। फिर से करते हैं और स्टार्ट करते हैं बेटा। आयोनाइजेशन एंथैल्पी साइज के उल्टा चलता है। तो अगर साइज में ही उल्टा ऑर्डर आ गया तो आयोनाइजेशन एनर्जी में आना तय है भाई। साइज में ionization enthalpies expected do not decrease smoothly down the group. Expected कुछ और है, but ionization enthalpy do not decrease smoothly. Size बढ़ना चाहिए, आयोनाइजेशन एनर्जी कम होना चाहिए, but do not decrease smoothly. तो होता क्या है, क्योंकि यहां पे सर लो स्क्रीनिंग इफेक्ट लग रहा है या पुअर शील्डिंग इफेक्ट लग रहा है या पुअर स्क्रीनिंग इफेक्ट लग रहा है, कुछ भी बोल सकते हैं। कहां पे? गैलियम के केस में और गैलियम ऑनवर्ड्स के केस में। समझ में आ रहा है? यस। तो इस वजह से अब मैंने आपको ये तो एनसीईआरटी इतना ही बना रखा है, लेकिन मैंने आपको और ज्यादा बता रखा है। बंद करके ताला गया एल्यूमिनियम इंडिया का घूमने, बंद करके ताला गया एल्यूमिनियम इंडिया घूमने। मैंने तो आपको ऑर्डर भी याद करा रखा है, साइज का भी ऑर्डर याद करा रखा है, एनसीईआरटी में ऑर्डर नहीं दिया लेकिन पूछता है ऑर्डर। बेटा आयोनाइजेशन एंथैल्पी का भी ऑर्डर नहीं दिया गया है लेकिन पूछा गया है ऑर्डर, चेक कर लेना। इसीलिए कहते हैं only NCERT is not enough, a good coach like VT sir is enough. Next, आपको मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपको ना रियलाइज हो जाएगा अगर आपने लेक्चर्स देखा है तो हमने सारा एनसीईआरटी कवर किया है, इनफैक्ट एनसीईआरटी प्लस कवर किया हमने, एनसीईआरटी से थोड़ा है, थोड़े और की जरूरत है। तो चलिए नेक्स्ट, यहां पे कहा जा रहा है कि आयोनाइजेशन एनर्जी हमने कर लिया, the sum of first three ionization energy is very high. सुनो, बहुत गौर से सुनने की चर्चा है भाई साहब। boron का साइज छोटा है क्या कि बहुत ही छोटा है? बहुत छोटा है। Boron is very small, second period का है। तो सर स्मॉल साइज होने की वजह से अगर साइज कम हो गया तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या बहुत हाई हो जाएगा? भाई स्मॉल साइज होने का मतलब आयोनाइजेशन एनर्जी क्या हाई हो जाएगा? बिल्कुल होगा। तो भाई boron का पहला ही आयोनाइजेशन एनर्जी बहुत हाई है तो दूसरा तो और हाई होगा, तीसरा तो और ज्यादा हाई हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमें पता है सक्सेसिव आयोनाइजेशन एनर्जी बहुत ज्यादा होता है। बतवा समझ में आया है क्या? भाई ये कह रहा है कि successive ionization energy of boron is very high. Why? भाई, भाई ये कह रहे हैं कि three sum of first three ionization energy is very high. भाई boron चूंकि छोटा साइज का है तो इनफैक्ट इसका आई वन ही बहुत ज्यादा होगा, तो आई टू आई थ्री तो इसके बाप होंगे, आई टू और इसके I three तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो जीरो जीरो वन बिल्कुल सही नमन, सही बात यहां तक। चलिए नाउ आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ऊपर। अब इससे हुआ क्या है बेटा, इस ये कहना क्या चाह रहा है एनसीईआरटी आपको पता है, तीन थ्री आयोनाइजेशन एनर्जी बहुत हाई है, that means तीन इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है, that means तीन इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है, that means boron plus three नहीं बना सकता मेरे दोस्त।
इसका आयोनाइजेशन एनर्जी हाई कहने का मतलब क्या है कि boron प्लस थ्री में नहीं जा सकता मेरे दोस्त, ये कह रहा है ये। आइए आगे दिया हुआ है वैसे वो। चलिए इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, भाई electronegativity first decreases from boron to aluminium. Electronegativity पहले तो boron से एल्यूमिनियम से डिक्रीज होता है एंड then increases, वो भी मार्जिनली, बहुत स्मॉल इंक्रीज होता है, ठीक है, उसको आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आपको मैं टेबल में इस, इन सब चीजों को दिखाऊंगा भी सही, इन सब चीजों को टेबल में दिखाऊंगा भी सही। देखो 11.2 टेबल की चर्चा भी कर रखा है। आइए अब मैं फिजिकल प्रॉपर्टी में और इंपॉर्टेंट आपको चर्चा करता हूं, फिजिकल प्रॉपर्टी की कुछ और इंपॉर्टेंट बातें आपसे चर्चा करते हैं। ये 11.1.5 मैं आपको पॉइंट अब डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है ना। क्या डिस्कस कर रहा हूं? 11.1.5 वीवीआईपी now again, फिर से फिजिकल प्रॉपर्टी सुने। boron जो है ध्यान दें, it has a strong crystalline lattice. मैंने बताया था boron क्या आइकोसाहेड्रल स्ट्रक्चर शो करता है। भाई लेक्चर्स अगर आपने फॉलो किए हैं तो आपको पता होगा कि सर boron जो है वो आइकोसाहेड्रल स्ट्रक्चर शो करता है, जिसमें 20 कॉर्नर पॉइंट्स और 12 फेसेस होते हैं। समझ रहे हो बात को? तो boron के पास आइकोसाहेड्रल स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रॉन्ग क्रिस्टलाइन लैटिस होता है, और इस लैटिस को तोड़ना बड़ा ही मुश्किल है। इसकी वजह से मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट जो है वो हाई हो गया मेरे दोस्त। यहां पे boron का आइकोसाहेड्रल स्ट्रक्चर होता है और आइकोसाहेड्रल स्ट्रक्चर को तोड़ना बड़ा मुश्किल है क्योंकि उसका लैटिस बड़ा तगड़ा है, एंड देयरफॉर इसको, इसके हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट हो गई। एग्जैक्टली यहां से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि boron की मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बता दीजिए। अब आप बता पाओगे क्या? हाई होता है, सबसे हाई होता है, ग्रुप में सबसे हाई होता है। दूसरा पॉइंट, ये जो गैलियम है मेरे दोस्त, ये जो गैलियम है इसका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है। गैलियम एक लिक्विड मेटल है, अगर आपको पता हो तो। Gallium is a liquid metal, it is taught in class 9। फिर से पढ़ा रहा हूं, गैलियम जो है बेटा लो मेल्टिंग पॉइंट होता है। इनफैक्ट ये 303 केल्विन, अच्छा 303 केल्विन कितना होता है, कितना सेल्सियस होता है? अबे भाई साहब 303 केल्विन को अगर सेल्सियस में वो करना है ना तो 273 माइनस कर दो, it is 30 degree Celsius. In fact room temperature पे ही ये इसका मेल्टिंग पॉइंट है। रूम टेम्परेचर पे ही हाथों पे से, अब गैलियम को क्या करोगे, जब हाथ पे रखोगे ना तो फिसलता है, ठीक है ना। Gallium is a liquid metal, ठीक है, ये लिक्विड स्टेट में ड्यूरिंग समर, समर के अंदर लिक्विड स्टेट में रहता है। Now density of the elements decreases, important, density of the elements increases, sorry, down the group from boron to thallium. भाई boron से थैलियम में क्या नीचे जाएंगे तो एटॉमिक वेट बढ़ेगा, एटॉमिक वेट बढ़ेगा तो क्या हमारा डेंसिटी भी बढ़ेगा, क्योंकि density is equal to mass upon volume. तो बेटा मास बढ़ेगा तो डेंसिटी बढ़ेगा, तो नीचे जाएंगे तो मास बढ़ रहा है, डेंसिटी बढ़ रहा है, यहां तक कोई डाउट नहीं है। कोई है तो आप पूछ सकते हैं।
ठीक है, अब आइए फिर से यहां पे आते हैं, फिर से कुछ चर्चा करते हैं हम। यस, आइकोसाहेड्रन हो गया, यस यस, ये वापस 11.2 पे जब चलेंगे तो वापस रिपीट करेंगे सारी चीजें, ठीक है। आइए अब ये क्या कह रहा है, 11.1.6 पे आइए। 11.1.6 क्या कह रहा है, थोड़ा सा गौर से देखेंगे सब लोग, देखिएगा। ये कह रहा है कि सर boron का जो साइज है वो स्मॉल है, due to a small size of boron, boron का साइज स्मॉल है, तो स्मॉल साइज होने से क्या आयोनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज हो गया? आप कहोगे यस सर आपकी बात तो सही है, boron का आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होता है, तो इसका IE1 ही बहुत ज्यादा है। तो आप देखो ये कह रहा है कि sum of its first three ionization enthalpy is very high. भाई boron का IE1, boron का IE2, boron का IE3 obviously बहुत हाई होगा, ठीक है ना। IE1 plus IE2 plus IE3 का जो सम है it's very high, sum of ionization energy is very high, ठीक है ना। तो IE1, IE2, IE3 का सम बहुत हाई है, इसलिए boron तीन इलेक्ट्रॉन नहीं दे पाता है, इसलिए boron प्लस थ्री भी नहीं बना पाता। देयरफॉर ये boron प्लस थ्री नहीं बना पाता है। This prevents to form boron plus three, ध्यान रखें boron प्लस थ्री नहीं बना पाता, तो boron आयन नहीं बनेगा तो boron आयनिक कंपाउंड नहीं बनाएगा, boron आयन नहीं बनेगा तो boron आयनिक कंपाउंड नहीं बनाएगा, तो इसका मतलब क्या बनाएगा, boron कोवलेंट बनाएगा। भाई boron आयन नहीं बना सकता तो boron कोवलेंट बनाएगा, सिंपल। तो therefore and forces it to form covalent, यहां पे देखो forces it to form covalent आएगा आगे, इस आयनिक तो बन नहीं सकता, boron प्लस थ्री में तो जा नहीं सकता, तो ये क्या होगा बेटा, कोवलेंट बॉन्ड बनाने के लिए इसको फोर्स किया जाता है, ठीक है। यहां पे आएगा and forces it to form only covalent compound, ध्यान देना, and forces it to form only covalent compound. क्या ये बात एकदम क्लियर है, एग्जैक्टली परफेक्ट है। Boron प्लस थ्री जो है बन नहीं सकता, आयन बन नहीं सकता, आयनिक कंपाउंड बना नहीं सकता, तो पॉसिबिलिटी कम कोवलेंट कंपाउंड की। Now as we move from boron to aluminium, बेटा जैसे ही मैंने थर्ड पीरियड में मूव किया, जैसे ही मैं boron से नीचे आया एल्यूमिनियम की तरफ, साइज बढ़ेगा क्या, down the group size increase होगा, बिल्कुल सही, एल्यूमिनियम का साइज इंक्रीज हो जाएगा। बेटा साइज और आयोनाइजेशन एनर्जी इनवर्स प्रोपोर्शनल होता है, तो साइज बढ़ेगा तो आयोनाइजेशन एनर्जी कम हो गया, बिल्कुल सही सर, आयोनाइजेशन एनर्जी इसका कम हो गया। अब यहां पे कम एनर्जी में इलेक्ट्रॉन निकल सकता है, तो एल्यूमिनियम इनफैक्ट प्लस थ्री जरूर बना सकता है। Boron का आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा था तो boron प्लस थ्री नहीं बना पाया, लेकिन एल्यूमिनियम जरूर बना सकता है। वही कह रहा है कि जैसे ही मैं boron से एल्यूमिनियम की तरफ मूव करता हूं तो जो sum of first three ionization energy है ये डिक्रीज हो जाता है। I one plus I two plus I three का जो सम है वो डिक्रीज कर जाता है मेरे दोस्त, और डिक्रीज करने की वजह से एल्यूमिनियम प्लस थ्री बना लेता है। अगर एल्यूमिनियम प्लस थ्री बनाएगा तो आयन बन गया, आयन बन गया तो क्या आयनिक कंपाउंड बनाएगा? बिल्कुल बनाएगा।
चलिएगा, in fact aluminium is highly electropositive. In fact aluminium plus three बनाना की खुद ही कोशिश करता है, मेटल है ना, डोनेट करने की खुद ही कोशिश करता है। कोई दिक्कत नहीं यहां तक? यस, समझ में आ रहा है सब लोगों को? नाउ आगे और बढ़ते हैं, down the group, down the group सुनोगे, down the group poor shielding effect. भाई जैसे जैसे नीचे जाते हैं फोर्थ पीरियड आते ही डी ब्लॉक आ जाता है और डी ब्लॉक आने से पुअर शील्डिंग हो जाता है। तो यही कह रहा है कि डाउन द ग्रुप बेटा पुअर शील्डिंग इफेक्ट आएगा, किसका? डीएनएफ ऑर्बिटल्स का। और पुअर शील्डिंग इफेक्ट के आने की वजह से क्या हुआ? साइज बड़ा हो गया, साइज छोटा हो गया बेटा। जेड जैसे ही पुअर शील्डिंग होगा, पुअर शील्डिंग का मतलब जेड इफेक्टिव बढ़ना, जेड इफेक्टिव का मतलब साइज कम हो जाना, ठीक है ना। Due to poor shielding effect the effective nuclear charge जो है ये क्या करता है, साइज को इंक्रीज कर देता है। यहीं पे लिखा हुआ है कि पे due to the poor shielding effect of DNF orbital the increased effective nuclear charge holds tightly. अब क्या कहता है सुनो भाई, जैसे जैसे मैं नीचे जाऊंगा, boron, aluminium, gallium, indium, thallium, जैसे जैसे मैं नीचे जाऊंगा भाई पुअर शील्डिंग आ रहा है, पुअर शील्डिंग आने की वजह से जेड इफेक्टिव बढ़ गया, जेड इफेक्टिव बढ़ गया तो वो जो NS2 के इलेक्ट्रॉन है इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या है, इसका कॉन्फ़िगरेशन है NS2 NP1। Z effective बढ़ने का मतलब न्यूक्लियस मजबूत हो रहा है, जेड इफेक्टिव इंक्रीज होने का मतलब न्यूक्लियस मजबूत हो रहा है। अब न्यूक्लियस मजबूत होने का मतलब समझ रहे हो, ये जो NS2 के इलेक्ट्रॉन है इस पे अट्रैक्शन फील करवाएगा, इसको NS2 को इनर्ट कर देगा। यही ये कह रहा है कि down the group shielding effect poor होता है और पुअर होने की वजह से इफेक्टिव चार्ज बढ़ गया, इफेक्टिव चार्ज बढ़ने की वजह से ये जो एनएस के इलेक्ट्रॉन है उसको होल्ड कर लिया और बहुत टाइटली होल्ड कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। Yes, now as a result, इसकी वजह से क्या हुआ है, as a result only P block के इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करते हैं। एज ए रिजल्ट केवल np1 हमारे पास खाली है, as a result only np1 participates, तो केवल प्लस वन शो करेगा। इसीलिए जैसे जैसे नीचे जाते हो जेड इफेक्टिव बढ़ने की वजह से इनर्ट पेयर इफेक्ट लगता है और एनएस के इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं करके केवल एनपी के इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करते हैं। एनपी में वन है इसलिए boron family में नीचे जाने पे थैलियम का प्लस वन शो होता है, ठीक है। As a result P orbital electron involve in bonding, तो gallium, indium and thallium both plus one and plus three oxidation state. In fact नीचे जाओगे तो गैलियम भी शो करता है plus one plus three, indium भी plus one plus three, thallium तो केवल और केवल प्लस वन शो करता है, ठीक है ना। दोनों ही शो करेगा बट स्टेबल होगा प्लस वन। कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ रहा है सब लोग को? यस। अब नीचे आइए, यहां तक तो बात हमें क्लियर हो गई। नाउ यही पे लिख रहा है कि stability of plus one oxidation state increases for heavier elements.
इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या कहता है? यही तो स्टेटमेंट कहता है कि as we go down the group stability of lower oxidation state increases. तो भाई boron family प्लस थ्री भी शो कर रहा है, प्लस वन भी शो कर रहा है, बट जैसे जैसे नीचे जाएंगे लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल होता चला जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि जैसे जैसे नीचे जाएंगे जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, जेड इफेक्टिव बढ़ने से एनएस का इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं करेगा, केवल एनपी का इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करेगा, और एनपी के इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करने की वजह से केवल प्लस वन शो करेगा। एकदम बढ़िया। नेक्स्ट आगे आइए। अब यहां तक तो हमें समझ आ गया। नाउ इस पे आते हैं इन ट्राइवेलेंट स्टेट। अब ट्राइवेलेंट स्टेट की हम बात करते हैं, ठीक है, प्लस वन प्लस थ्री वगैरह सब समझ आ गया। Now in trivalent state electrons around the central atom is only, the electrons around the central atom is only, अभी इस ग्राफ पे आएंगे, डोंट वरी, इस टेबल पे आएंगे, the electrons around the central atom will be only six. अभी सुनिएगा, सुनिएगा क्या कहना चाह रहा है। ट्राइवेलेंट का मतलब हो गया सर ये BCl3 की बात कर रहा है, तीन वैलेंसी वाला, ठीक है ना। Electrons around this compounds are in BF3, जैसे BF3 या BCl3 ले लो, ओनली सिक्स, मैक्सिमम छह ये इलेक्ट्रॉन बना सकता है ट्राइवेलेंट स्टेट में। मैक्सिमम छह इलेक्ट्रॉन कैसे रहेगा सुनेंगे। सर BCl3 है ना, यस, अगर ये BCl3 है तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, तो क्या ये B2Cl6 बनाएगा? तो मैक्सिमम छह ही तो बना सकता है, मैक्सिमम छह ही तो इसमें रख सकता है। क्लियर है? यस। और इस तरह के कंपाउंड जो है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, बिल्कुल सही है सर, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होंगे। आप देखो, अच्छा B2Cl6 में भी मत समझो, अभी इसको भी मत समझो, थोड़ा सा रुको, सुनो क्या कह रहा है। जैसे मान लो BF3 की बात करते हैं, BF3 तो इस तरह से होगा BF3, तो boron के अराउंड कितने, boron के अराउंड, boron के अराउंड कितने इलेक्ट्रॉन्स है? तो एक दो तीन चार पांच छह, ये कह रहा है ये boron के अराउंड छह इलेक्ट्रॉन्स है और ऑक्टेट कंप्लीट होने के लिए आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो यहां पे तो सर मैक्सिमम छह ही इलेक्ट्रॉन है, तो छह इलेक्ट्रॉन है तो ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, तो ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है that means आठ इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो छह इलेक्ट्रॉन है, तो क्या मैं बोल दूं इलेक्ट्रॉन की कमी है, या फिर क्या मैं बोल दूं इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है? बात तो सेम ही है ना। क्या मैं बोल दूं इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है और इलेक्ट्रॉन की कमी है, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है, इसको हम बोलते हैं बेटा जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी होती है, वो लुईस एसिड होते हैं। Therefore these are electron deficient and they act as Lewis acid. यहीं पे कहीं लिखा हुआ है, they act as Lewis acid. Clear? Yes. ये कह रहा है कि ट्राइवेलेंट स्टेट में, जैसे आप BF3 BCl3 की बात करो तो मैं BF3 का एग्जांपल ले चुका हूं, BCl3 बता रहा हूं। ट्राइवेलेंट स्टेट है, तीन तीन बॉन्ड बना रहा है, तो ट्राइवेलेंट स्टेट में boron के अराउंड केवल छह इलेक्ट्रॉन है। कैसे? एक दो, एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा चार इलेक्ट्रॉन, तीसरा छह इलेक्ट्रॉन। भाई ट्राइवेलेंट का मतलब तीन बॉन्ड बना रहा है, तीन एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन, तीन बॉन्ड में छह इलेक्ट्रॉन। कह रहा है कि ट्राइवेलेंट स्टेट इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसलिए लुईस एसिड है, यही तो कहा है। चलिए, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं चाहता हूं कि आपको ये टेबल देख के जाना चाहिए आगे, ठीक है ना, क्योंकि टेबल में पूरा समरी है जो अभी तक आपने पढ़ा है। टेबल, टेबल पहले देखते हैं, आइए।
भाई आजा यार, बड़े नखरे करता है यार एनसीईआरटी, देख रहे हो आप। आइए आइए आइए, बहुत अच्छा, आइए यहां तक आ गए, ओके ओके, और और चलिए अब आ चुके हैं सर, ठीक है ना। आइए बहुत बहुत प्यार से इसको देखेंगे फिर से। आइए सर, एटॉमिक नंबर सबका पता है, एटॉमिक मास सबको पता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी सबको पता है, ठीक है ना। एटॉमिक रेडियस देखिए सर, एटॉमिक रेडियस केवल एल्यूमिनियम और गैलियम का चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। एल्यूमिनियम का बड़ा हो जाएगा, गैलियम का कम हो जाएगा ड्यू टू द शील्ड। फिर अगेन देखिए थैलियम का बहुत बड़ा होना चाहिए भाई, देखो 85 से सीधा 143 हो गया, बहुत ज्यादा डिफरेंस आएगा। As we go down the group size increase होना चाहिए, बट ये लगभग लगभग ये देख रहे हो एग्जैक्टली केवल तीन का अंतर है, केवल थ्री का डिफरेंस है, तो thallium is almost almost same, ठीक है। आयनिक रेडियस का बात देख लो sir, ionic radius always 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 increases. ध्यान दें, अगर एटॉमिक रेडियस पूछा जा रहा है तो ही आपको एल्यूमिनियम और गैलियम का डी ऑर्बिटल स्क्रीनिंग इफेक्ट आएगा। अगर आयनिक रेडियस पूछा गया है और यह पूछा जा चुका है और आप कंफ्यूज हो चुके हो, ठीक है ना। आयनिक रेडियस बेटा किस पे डिपेंड कर रहा है? As we go down the group size increases, simple. Ionic radius में कोई चेंज नहीं है, ठीक है। यस, आयोनाइजेशन एनर्जी के लिए बता ही दिया, बंद करके ताला गया एल्यूमिनियम इंडिया, तो इसके लिए बहुत बहुत चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब आते हैं इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी। बहुत कंफ्यूज होते हैं क्योंकि electron negativity generally decreases down the group, electron negativity down the group generally decrease करता है, बट यहां पे देखो boron से एल्यूमिनियम में तो डिक्रीज किया, बट जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं पुअर शील्डिंग लगेगी ना यार, पुअर शील्डिंग लगेगी तो क्या जेड इफेक्टिव बढ़ गया? जेड इफेक्टिव बढ़ने का मतलब न्यूक्लियस मजबूत हो गया, और न्यूक्लियस मजबूत होने का मतलब electronegativity marginally increases. Very very important, very very important, फंसा आएगा इस पे, ठीक। यहां पे आइए, डेंसिटी का मतलब sir as we go down the group density increases, कोई दिक्कत नहीं है। मेल्टिंग पॉइंट आप देख लो, boiling and melting point of boron is heaviest. Boron का बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट दोनों ही बहुत ज्यादा होते हैं। वाई? हमने पढ़ रखा है because of the icosahedron structure. इसके पास आइकोसाहेड्रन स्ट्रक्चर होता है और इसका जो क्रिस्टलाइन लैटिस होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है। क्रिस्टलाइन लैटिस जो होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है। Crystalline lattice is very very strong. Clear एकदम, बहुत बढ़िया, यस। चलिए, सो नाउ यहां तक हमें बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। अब आते हैं मेरे दोस्त नीचे की तरफ। बहुत बढ़िया सर, यहां तक तो हमें बहुत अमेजिंग से अमेजिंगली क्लियर हुआ है। नाउ कुछ इंपॉर्टेंट वन, अभी हम मतलब you know 15-20 मिनट्स और क्लास चलेगी। अगर जो पूछ रहे हैं ना क्लास कितनी देर चलेगी, 15 से 20 मिनट्स मोर। आइए, तो हमने पढ़ा कि ट्राइवैलेंट स्टेट जो है, हमने पढ़ा कि ट्राइवैलेंट जो स्टेट है मेरे दोस्त वो क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, क्योंकि तीन बॉन्ड बन रहा है, तीन बॉन्ड मतलब छह इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन मतलब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। बहुत अच्छा। तो सर ये जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, ये जो लुईस एसिड है, ये क्या करेगा?
लुईस एसिड क्या करता है? इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है। तो ये अगर लुईस एसिड है, ट्राइवेलेंट दिख रहा है boron का ट्राइवेलेंट कंपाउंड, अगर ये लुईस एसिड है तो सामने बेस देखते ही ओयो रूम्स भरेगा। क्या मतलब आ रहा है सर? सर BCl3 के पास वैकेंट ऑर्बिटल होता है। boron जब भी तीन बॉन्ड बनाता है वैकेंट ऑर्बिटल होता है, ठीक है। तो सामने वाला जो बेस आएगा अमोनिया, सामने वाला मान लीजिए अमोनिया बेस दे रहा है, सामने वाला मेरे पास बेस है, ये एसिड है, ये बेस है, तो एसिड बेस रिएक्शन कराने से कोई रोक सकता है क्या? ये जो लोन पेयर है इसके खाली कमरे में जाएगा ही जाएगा, इसको स्टेबल करेगा ही करेगा, इसका ओयो रूम्स का फुलफिलमेंट होगा ही होगा। समझो boron जब तीन बॉन्ड बना रहा है तो इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है और ये लुईस एसिड है, तो लुईस एसिड और सामने वाला ये हमारे पास लुईस बेस है, तो क्या करेगा बेटा, इसके वैकेंट ऑर्बिटल में आएगा और ये बॉन्ड बनेगा। तो ये देखो आप इस तरह से BCl3.NH3 ये एडक्ट का फॉर्मेशन करता है, इसको हम एडक्ट भी बोलते हैं। लुईस एसिड बेस जब एडिशन होता है तो इसको हम एडक्ट भी बोलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, अब आइए AlCl3 की हम चर्चा करते हैं, ठीक है ना। BCl3 की चर्चा कर ले, नाउ AlCl3। बेटा यहां पे क्या हुआ, BCl3 ने एडक्ट बना लिया। नाउ AlCl3 की बात करते हैं, क्या एल्यूमिनियम थर्ड पीरियड का है? आप बोलोगे बिल्कुल सही, एल्यूमिनियम सर मजा आ गया, थर्ड पीरियड का है। तो एल्यूमिनियम थर्ड पीरियड का है तो क्या ये मतलब अच्छा ओवरलैपिंग करेगा? नहीं, साइज बढ़ गया ना, ओवरलैपिंग कमजोर हो जाएगा। तो क्या होगा, AlCl3 जो है ये डाइमर बना के एग्जिस्ट करता है। AlCl3 exist by forming a dimer. अब आइए AlCl3 dimer बनाता है, सुनेंगे बड़े प्यार से, थोड़ा सा मुझे बस जगह चाहिए और वो जगह मिलेगा मुझे लगता है यहां। आइए जगह लेते हैं एल्यूमिनियम के केस के कंपाउंड में। सर मेरे पास है AlCl3, सब लोग गौर से सुनेंगे। एल्यूमिनियम का मेरे पास तीन कंपाउंड है, देख लो एल्यूमिनियम का मेरे पास AlCl3, क्या AlCl3 मिल गया? क्या इसके पास तीन बॉन्ड बन रहा है? क्या इसके पास छह इलेक्ट्रॉन है? तो क्या ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है? तो क्या ये लुईस एसिड है? यस। अब आते हैं बेटा, तो लुईस एसिड है तो क्या करेगा, अपने जैसे एलिमेंट को खोजेगा, अपने जैसे कंपाउंड को खोजेगा। सबको पता है सर क्लोरीन के पास लोन पेयर है, एक नहीं तीन तीन। सबको पता है क्लोरीन के पास लोन पेयर है, एक नहीं तीन तीन। यह भी पता है कि सर एल्यूमिनियम जो है थर्ड पीरियड का है, इसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होने लगा है अब तो। भाई ओयो रूम्स देखते ही ये छलांग मारेगा, सही बता रहा हूं, ओयो रूम्स देखते ही ये छलांग मारेंगे सामने, ठीक है ना, क्योंकि लोन पेयर है, इसके पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन देने की कोशिश करेगा। तो बेटा AlCl3 जो है ये इस तरीके से Al2Cl6 compound बना के फॉर्म हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। Yes, now this is what, now this is what Al2Cl6, और यही आपको यहां पे दिखाया गया, ठीक है ना। Al2Cl6 में आप देख लो, यही यहां पे आपको दिखाया गया है।
ये जो दो बॉन्ड होते हैं this is called as bridging bond. ये जो दो बॉन्ड होते हैं मेरे दोस्त, इसको बोला जाता है ब्रिजिंग बॉन्ड। और ये जो दोनों आउटर की तरफ निकले हुए हैं, ये जो दोनों आउटर की तरफ निकले हुए हैं, ये दोनों प्लेनर बॉन्ड है। देखो ये एक प्लेन में है, this is in one plane, this is in one plane, this is in one plane. ये दोनों प्लेन में है, ये भी प्लेन में है, ये भी प्लेन में है। ये आपको बताया था ये ओवर ब्रिज की तरह निकला हुआ है, आउट ऑफ द प्लेन जाके निकला हुआ है, और ये भी अंडरपास की तरह निकला हुआ है, आउट ऑफ द प्लेन जाके निकला हुआ है, ठीक है ना। अगर ये छह के छह बोर्ड के प्लेन में है तो ये क्लोरीन बाहर आ रहा है और वो क्लोरीन अंदर जा रहा है। इट्स ऑल अबाउट फील, तो फील आ रहा होगा आई होप। एनसीईआरटी का पीडीएफ सेंड कर देना, बिल्कुल अंशित बिल्कुल सेंड कर देंगे, डोंट वरी फॉर दैट, ठीक है। यस, तो यहां पे आप देखो, आप यहां आओ, अब देखो आप यहां पे क्या कर रहा है कि यहां पे जो ट्राई क्लोराइड्स हैं उनकी हाइड्रोलिसिस कराओगे तो MOH होल फोर टाइप का कंपाउंड बनता है। भाई BCl3 की हाइड्रोलिसिस कराओ, आप सबने पढ़ रखा है BCl3 की हाइड्रोलिसिस कैसे कराते हैं, आप सबने पढ़ रखा है कि BCl3 की हाइड्रोलिसिस कैसे कराते हैं। सर BCl3 का हाइड्रोलिसिस कराएंगे, देखिएगा BCl3 का मैंने हाइड्रोलिसिस कराया तो सर boron तीन बॉन्ड बना रहा है, वैकेंट ऑर्बिटल होगा तो ऑक्सीजन का लोन पेयर डोनेट होगा। तो ये देखो सर BCl3 के केस में आप देखो water will make as a coordinate bond, ठीक है ना, लोन पेयर वैकेंट ऑर्बिटल में डोनेट होगा कोऑर्डिनेट बॉन्ड। जब भी बेटा कोऑर्डिनेट को कोवलेंट में कन्वर्ट करते हैं तो क्या ये डोनर के ऊपर प्लस एक्सेप्टर के ऊपर माइनस आ जाता है? डोनर के ऊपर प्लस एक्सेप्टर के ऊपर माइनस, ऑक्सीजन के ऊपर प्लस हाईली अनस्टेबल बेटा H प्लस और Cl माइनस निकाल जाएगा। ऑक्सीजन के ऊपर प्लस हाईली अनस्टेबल है तो क्या करेगा, H प्लस और Cl माइनस निकाल जाएगा, BOH बन गया। दूसरी बार में सर फिर से ये भी OH में कन्वर्ट हो जाएगा, तीसरी बार में सर ये भी OH में कन्वर्ट हो जाएगा। तीन बॉन्ड बना है फिर भी इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है ना, boron जब भी तीन बॉन्ड बनाएगा वैकेंट ऑर्बिटल होगा, फिर से एक बार वाटर आके अटैक होगा तो boron तीन क्लोराइड को रिप्लेस करके तीन OH बन चुका है। जो चौथा अटैक होगा उससे एक और OH आ जाएगा ऑन BOH होल फोर माइनस चार, ठीक है ना। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि ये क्या बनाएगा बेटा, इसीलिए कहा जा रहा है मेरे दोस्त, इसीलिए कहा जा रहा है कि जो boron है, जो boron है वो MOH होल फोर माइनस टाइप का कंपाउंड बनाएगा। boron है वो MOH होल फोर माइनस टाइप का कंपाउंड, boron मैक्सिमम चार बना सकता है। लेकिन अगर मैं थर्ड पीरियड ऑनवर्ड्स बात करूं तो क्या सबके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है? यस, तो सब छह छह बॉन्ड बनाएंगे। अमेजिंग। अगर चार बॉन्ड बनाएगा तो टेट्राहेड्रल sp3, और अगर छह बॉन्ड बनाएगा तो sp3d2। सिंपल, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यस, आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट पे जाते हैं बेटा, नेक्स्ट पे जाते हैं, ठीक है, ओके, नेक्स्ट पे आते हैं। यहां पे आइए मेरे दोस्त, okay okay okay, yes, okay.
रिएक्टिविटी विथ एयर की बात करते हैं, रिएक्टिविटी विथ एयर की बात करते हैं। देखो boron जो है वो अनरिएक्टिव है, एयर से रिएक्ट नहीं करता, ठीक है ना। Boron is crystalline in nature और ये अनरिएक्टिव है। आपको देखो यहां पे boron जो है अनरिएक्टिव और क्रिस्टलाइन फॉर्म में, क्रिस्टलाइन फॉर्म बता रखा है boron का आइकोसाहेड्रल स्ट्रक्चर, ठीक है। बट एल्यूमिनियम जो है वो O eight, O, O two के साथ रिएक्ट करने के बाद एक थिन लेयर ऑक्साइड बना लेता है। आप सबको पता है एल्यूमिनियम जो है बहुत पॉपुलर कंपाउंड Al2O3 का फॉर्मेशन कर लेता है, और Al2O3 एक बार उसके ऊपर चिपक गया तो वो जल्दी टूटता नहीं है। एल्यूमिनियम बिकम्स पैसिव। क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम को चारों तरफ से ढक लेता है Al2O3। Aluminium air के कांटेक्ट में आते ही Al2O3 का लेयर बनाता है, और एक बार Al2O3 का लग, लेयर बन गया तो एल्यूमिनियम ढक जाएगा, तो उसके बाद वो पैसिव हो जाएगा, उसके बाद वो रिएक्शन नहीं देगा, ठीक है ना। और साथ में देखो क्रिस्टलाइन boron रिएक्ट नहीं कर रहा है, but amorphous boron, amorphous boron और जो एल्यूमिनियम है वो एयर से रिएक्ट करके B2O3 और Al2O3 दे रहा है। सुनो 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 बहुत प्यार से बेटा, क्रिस्टलाइन boron जो है, क्रिस्टलाइन फॉर्म में जो boron है वो अनरिएक्टिव है, बता रखा है लेक्चर में। लेकिन जो हमारा एमॉर्फस boron है वो रिएक्ट करता है एयर से और B2O3 का फॉर्मेशन करता है, बोरिक एनहाइड्राइड या फिर boron बोरिक एसिड, ठीक है। और या फिर एल्यूमिनियम जो है वो Al2O3 बनाता है, प्रोटेक्टिव लेयर। आप देख सकते हो एल्यूमिनियम जो है वो Al2O3 और B2O3 का टाइप का प्रोडक्ट बना रहा है, और नाइट्रोजन से रिएक्ट करके नाइट्राइड बनाता ही है। ये भी प्लस थ्री में है, ये भी minus three, boron plus three में होता है, plus three minus three criss cross करोगे तो एल एन टाइप का, बी एन टाइप का प्रोडक्ट बनाओगे, बिल्कुल। नेक्स्ट, जब आप यहां पे आओगे नीचे, जब आप नीचे आओगे तो boron ट्राइऑक्साइड B2O3, ठीक है ना, boron ट्राइऑक्साइड इज एसिडिक लिखा हुआ है। क्यों सर? boron ट्राइऑक्साइड को एसिडिक इसलिए बोला जाता है कि जैसे ही इसको पानी में डालोगे सर ये एसिड दे देता है, बोरिक एसिड दे देता है। That is why boron trioxide is acidic nature. दूसरा आप ऐसे समझ सकते हो कि सर boron तो नॉन मेटल है और नॉन मेटल का oxide is acidic nature. Boron trioxide is acidic क्योंकि नॉन मेटल का ऑक्साइड है, और दूसरा सर वाटर में डालने के बाद एसिड दे रहा। Simple. Yes, is NCERT enough for inorganic? या you can say. Next, इसके बाद चूंकि एसिडिक है तो क्या ये बेस से रिएक्ट करेगा? ऑब्वियसली। और बेस से रिएक्ट करने के बाद मेटाबोरेट बनाता है। अभी मैं आपको नीचे बताऊंगा, अभी मैं नीचे आपको ये चीज बताऊंगा, ठीक है ना। इनफैक्ट गैलियम और एल्यूमिनियम भी ऑक्साइड बनाते हैं और वो एम्फोटेरिक नेचर के होते हैं, ठीक है ना, ठीक है ना। यस, गैलियम और एल्यूमिनियम भी अपना ऑक्साइड बनाते हैं और वो एम्फोटेरिक नेचर के होते हैं, ठीक है। ये मेटाबोरेट अभी हम पढ़ेंगे उसमें बोरेक्स बीड के अंदर। फिर देखो reaction, reactivity towards acid and alkalis, ये क्या हुआ, ठीक है ना, reactivity towards acid and alkalis, okay यहां पे है।
Hmm, reactivity towards acid and alkali. Boron जो है, boron डज नॉट, देखना बेटा, boron एसिड और अल्कली से रिएक्ट नहीं करता, moderate temperature, but high temperature पे करेगा। सुनोगे, aluminium dissolves in mineral acid and aqueous alkali and shows amphoteric character. बेटा एल्यूमिनियम जो है, सुनो रेड जींस आलिया, तो एल्यूमिनियम जो है वो बेस में रिएक्ट कर, क्या वो एम्फोटेरिक नेचर का शो करता है? बिल्कुल। Al2O3 जो है ये हमने पढ़ रखा है, NaAlO2 बनाता है एल्यूमिनियम NaOH के साथ, यस। तो जो एल्यूमिनियम है अपना वो एम्फोटेरिक कैरेक्टर शो करेगा। After aluminium dissolves in mineral acid and aqueous alkali and thus shows amphoteric character. Aluminium जो है वो एसिड के साथ भी बनाता है AlCl3, और एल्यूमिनियम जो है वो NaOH के साथ भी NaAlO2 बनाता है। तो एल्यूमिनियम जो है वो एम्फोटेरिक नेचर शो करता है, ये कह रहा है, ठीक है। अब आओ, aluminium dissolves in dilute HCl, it liberates hydrogen, obviously. Sir aluminium जो है, क्या एल्यूमिनियम प्लस थ्री पे होता है? यस सर। HCl जाएगा तो क्या Cl minus होगा? तो क्या ये AlCl3 का फॉर्मेशन करेगा? यस बेटा, ये सामने Al plus three और Cl minus, ये AlCl3 का फॉर्मेशन करेगा। बेटा यहां से Cl minus निकल गया तो बचा क्या? H plus. तो H plus जो है वो H2 के फॉर्म में लिबरेट करता है। तो एल्यूमिनियम जो है डाइल्यूट एसिड से रिएक्शन करने के बाद H2 gas देता है। नेक्स्ट, अब आओ बेटा concentrated nitric acid. Concentrated nitric acid के साथ क्या देता है बेटा? डाइल्यूट के साथ वो H2 gas देगा, डाइल्यूट के साथ वो H2 gas देगा, बट कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो क्या करेगा? ऑक्सीडाइज कर देगा एल्यूमिनियम को। और एल्यूमिनियम को ऑक्सीडाइज करके क्या करेगा? Al2O3, Al2O3 का फॉर्मेशन। भाई देखो यहां पे एल्यूमिनियम का जो है कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड क्या होता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो एल्यूमिनियम जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से रिएक्शन करके क्या होता है? पैसिव। पैसिव क्यों हो जाता है? Because of the formation of Al2O3, ठीक है। तो यही लिखा हुआ है बेटा, Na, Na aluminium जो है NaOH से रिएक्शन करता है और किसका फॉर्मेशन करता है? NaAlO2, sodium aluminate. आप इसको एक्सपेंडेड फॉर्म में भी लिख सकते हो, NaAlOH whole four, AlOH whole four minus, ये हमने आपको स्लाइड, अ, क्लास में बता रखा है, ठीक है बेटा, एकदम बढ़िया। नेक्स्ट, तो ये हो गया sodium aluminate. Next, reactivity with halogen. तो देख लो बेटा, X माइनस होता है हैलोजन्स और यहां पे boron प्लस थ्री में शो करता है, तो BX3, AX3, EX3 type का कंपाउंड बन जाएगा। लेकिन थैलियम जो है बेटा वो इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से प्लस वन शो करता है। थैलियम इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से प्लस वन शो करता है and therefore it forms TL, TLX, not TLX3, ठीक है। तो यहां तक सब क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, यहां तक सब क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ रहा है सब लोगों को? यस, तो बहुत बढ़िया, यहां तक मैंने आपको बताया, अमेजिंग अमेजिंग अमेजिंग।
और आप लोगों ने फिर से बिना शेयर किए हुए आए हैं, ठीक है ना, फिर से बिना शेयर किए हुए आए हैं। ऐसे करेंगे तो फिर एनसीईआरटी महासंग्राम बंद करना पड़ता है ना यार, बिकॉज हाँ वो चीज करते हैं ना बेटा जिससे मैक्सिमम फायदा हो, राइट? यस, क्लियर क्लियर। चलो तो यहां तक अपने को समझ में आ गया। Now what I am saying is, यहां तक अपने को समझ में आ गया। नाउ फिर आइए अब इसमें पीरियोडिक ट्रेंड्स या एनोमेलस बिहेवियर है उसकी बात कर लेते हैं। देखो देखो सिंपल है, आप इसकी बात देखो सर, जो ट्राइक्लोराइड्स हैं और जो ट्राइब्रोमाइड्स और आयोडाइड्स हैं, ये क्या करते हैं? हाइड्रोलिसिस करते हैं। ऑब्वियसली सर BCl3 का हाइड्रोलिसिस, Br3 का हाइड्रोलिसिस, B I, B, BBr3 का हाइड्रोलिसिस और BI3 का हाइड्रोलिसिस। तो क्या होगा, ये MOH whole four minus बनाएगा, ठीक है। अभी आपने पढ़ रखा है sp3 का, और ये क्या होगा, अगर एल्यूमिनियम एंड फॉर ऑनवर्ड्स है, थर्ड पीरियड ऑनवर्ड्स, ये छह कंपाउंड, छह के कंपाउंड बनाएगा। अगर boron है तो चार बनाएगा, अगर एल्यूमिनियम है तो छह बनाएगा। उसके बाद आप देखो ये कह रहे हैं कि मोनोमेरिक जो हैलाइड्स हैं, now it's saying that the monomeric trihalides being electron deficient, the monomeric trihalides, ठीक है ना, मोनोमेरिक ट्राईहेलाइड्स का मतलब BF3 या फिर मैं बात कर रहा हूं BCl3, the monomeric trihalides are electron deficient. Are you getting this? Yes. ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है तो इसके इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है, एक्सेप्ट करेगा, इसलिए इसको मैं बोलता हूं लुईस एसिड, ठीक। So boron trifluoride react with Lewis base. अब ये लुईस बेस है तो लुईस एसिड से रिएक्ट करेगा, लुईस एसिड है तो लुईस बेस से रिएक्ट करेगा और एडक्ट का फॉर्मेशन करता है। ये आपको मैंने ऑलरेडी ऊपर ही बता रखा है, रिपीटेड चीज है, ठीक है। Yes, absence of d orbital की वजह से मैक्सिमम boron कितने बॉन्ड बना सकता है? चार। ये अपन ने ऑलरेडी देख रखा है। डी ऑर्बिटल के पास मैक्सिमम बेटा चार बॉन्ड बन सकते हैं। नाउ फिर से आइए, फिर से आइए यहां पे द अदर मेटल्स जो है, अदर मेटल्स जो हैलाइड्स है, AlCl3, इसके पास तो डायमर बना लेता है, Al2Cl6 का फॉर्मेशन कर लेता है, हमने डायमर ऑलरेडी देख रखा है। नाउ फिर हम यहां पे आते हैं बेटा, फिर यहां पे आते हैं ऊपर ऊपर की तरफ बोरैक्स में, ठीक है ना, बोरैक्स में आते हैं, राइट, ऊपर आते हैं बेटा बोरैक्स, बोरैक्स बोरिक एसिड, या भाई इतना भी क्यों, ठीक है, आओ यहां पे, ओके। चलिए, ये रिएक्टिविटी टुवर्ड्स एयर हो गया, ये सब हो चुका है, ये सब हो चुका है, ये सब हो चुका है। हाँ, यहां से बोरैक्स पढ़ना है अपने, आइए बोरैक्स पढ़ते हैं, क्या हो रहा है, आइए बोरैक्स पढ़ते हैं। तो बोरैक्स का क्या फॉर्मूला होता है सब लोग बताओ सर। बोरैक्स का फॉर्मूला होता है Na2B4O7.10H2O।
बोरेक्स सबने जान रखा है कि सर एक व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड होती है। बेटा एग्जाम में ना बोरेक्स के लिए कलर पूछ लिया था और सब लोगों को पता होता है बोरेक्स का मतलब सिंदूर और रेड कलर ए ऑप्शन था, सबने रेड कलर मार के चले आए। तो 001 एनसीईआरटी को नमन, व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड मेरे दोस्त, बोरेक्स व्हाइट होता है, उसमें कलर डाल के रेड किया जाता है, ठीक है ना। चलो, तो it is Na2B4O7.10H2O। The actual formula of borax जो अपन ने क्लास में किया हुआ है, Na2B4O5OH, B4O5 whole four, OH whole four, ठीक है ना, डॉट एट एच टू ओ। ये होता है बेटा एक्चुअल फॉर्मूला ऑफ बोरेक्स। तो देयरफॉर ये जो एक्चुअल फॉर्मूला ऑफ बोरेक्स है ये इस तरह से है, Na2B4O5OH4.8H2। Clear, कोई दिक्कत नहीं यहां तक। नाउ ये देखो, अब जो बोरेक्स है उसको वाटर में रिएक्ट कराओगे तो क्या बनेगा सर? बोरेक्स को वाटर में रिएक्ट कराओगे तो क्या यहां पे Na plus है, क्या यहां पे OH माइनस है? यस, तो मेरे पास NaOH बनेगा, Na plus OH minus NaOH बनेगा। Na plus जाने के बाद मेरे पास बना है B4O7 minus two, right, और सामने वाले में बचा है H plus. तो क्या मैं क्रिस क्रॉस करके H2B4O7 बना सकता हूं? H2B4O7 को हाइड्रोलाइज करोगे तो हॉट सिंदूर वाली लड़की, उसका अगर चारों स्टेप याद है तो इसमें जब पानी डालते थे तो बेटा H3BO3 निकलता था। H2B4O7 में पानी डालते थे तो ऑर्थोबोरिक एसिड का फॉर्मेशन होता था। नेक्स्ट कंडीशन यहां पे आओ, पहले जब इसको हीट करोगे, on heating borax first loses water. जब इसको मैं हीट करता था बोरेक्स को, on heating borax it first loses water and it swells up. पहले तो क्या करेगा, इसमें वाटर मॉलिक्यूल है, that dot ten H two है, तो सारा का सारा लूज हो जाएगा। तो देखो बेटा यहां पे सोडियम मेटाबोरेट का फॉर्मेशन हो गया। पहले जैसे ही बोरेक्स को हीट करते हो तो सोडियम मेटाबोरेट बनता है, ठीक है, और इसको फर्दर हीट करते हो तो ये देखो सोडियम मेटाबोरेट का फॉर्मेशन करता है और यहां पे NaBO2 बनता है, these are called borates, और साथ में बेटा बोरिक एनहाइड्राइड बनता है, ठीक है ना। ये हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है बोरेक्स अपने लेक्चर्स के अंदर, बस एक तरह से रिवीजन हो रहा होगा आपका। अगेन आप पहली बार भी देख रहे हैं तो बोरेक्स को हीट करने पे बेटा सोडियम, पहले तो पानी के पानी निकल जाता है Na2B4O7, थोड़ा सा और, और हीट करोगे तो NaBO2 का फॉर्मेशन होता है, ठीक है ना, सोडियम बोरेट, ठीक है। नाउ इसको हम मेट, द मेटाबोरेट्स, अब सुनो ये जो होता है इसको हम बोलते हैं NaBO2 plus B2O3 को बोलते हैं बोरेक्स बीड टेस्ट। और यहां से बहुत बार टेस्ट आया हुआ है, वो बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है, देखो क्या लिखा हुआ है। ये क्वेश्चन ये आया था, या इस लाइन से क्वेश्चन आया था, ये जो पर्पल कलर है ना वहां से, borax is heated in Bunsen burner flame with cobalt oxide. Borax को हीट किया गया विथ कोबाल्ट ऑक्साइड, तो बोरेक्स हीट करने के बाद क्या NaBO2 बन रहा है? यस, तो यहां पे कोबाल्ट का बोरेट बन जाएगा और वो भी प्लैटिनम वायर के प्रेजेंस में करते हैं हम इसको, तो एक ब्लू कलर कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है, that is cobalt का BO2 के साथ, ठीक है ना। बोरेक्स से क्या बना है? NaBO2, that means BO2 minus, and cobalt यहां प्लस टू में है, तो CO plus two and BO2 minus इस तरह का फॉर्मेशन करेगा जो कि ब्लू कलर का है।
नेक्स्ट ऑर्थोबोरिक एसिड पे हम जंप करते हैं। ऑर्थोबोरिक एसिड एक व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड है। इनफैक्ट अगर मैं आपको बात बताऊं बेटा, boron के सारे कंपाउंड्स व्हाइट के फॉर्म में है, ठीक है ना। boron के सारे कंपाउंड्स आपको व्हाइट दिख रहे हैं, ठीक है। तो आप देखो it is orthoboric acid is a white crystalline solid. ये सोपी टच का होता है, मतलब इसको जब पकड़ोगे ना तो फिसलता है हाथ से ये, ठीक है ना। ये जेली टाइप का होता है, हाथ से फिसलता है, ठीक है। It is sparingly soluble in water but highly soluble in hot water. ये जो ऑर्थोबोरिक एसिड है ये वाटर में उतना सॉल्युबल नहीं होता है, आधा अधूरा, स्पैरिंगली का मतलब पार्शियली सॉल्युबल, ठीक है। बट अगर हॉट कर दो, टेम्परेचर इंक्रीज कर दो तो ये सॉल्युबल हो जाएगा। देखोगे ये मेरे पास क्या है सर, बोरेक्स। अगर मैं इसमें HCl दिया और वाटर दिया तो क्या होगा? तो सुनना बेटा, क्या यहां से Na plus निकलता हुआ दिख रहा है और क्या यहां से Cl minus निकलता हुआ दिख रहा है? तो NaCl form हो गया। सर यहां पे H plus है और यहां पे B4SO minus two है, तो H4B2O7 बन रहा होगा, H2B4O7 बन रहा होगा, सॉरी, ठीक है, H2B4O7 बन रहा है। क्रिस क्रॉस से आप करके देख सकते हो। H2B4O7 जब भी पानी में गया है बेटा बोरिक एसिड देता है, ऊपर भी देख लिया नीचे भी देख लिया, ठीक है ना। H2B4O7 tetraboric acid, ये मेटाबोरिक एसिड में, ऑर्थोबोरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है ऑन गिविंग वाटर, ठीक है ना। इस H3BO3 को और कैसे फॉर्म कर सकते हैं, तो ट्राई हैलाइड्स की हाइड्रोलिसिस से, ठीक है ना। boron का ट्राई हैलाइड्स ले लो या हाइड्राइड्स ले लो, या तो आप BCl3 का हाइड्रोलिसिस से बना सकते हो, ऑब्वियसली तीनों क्लोरीन रिप्लेस हो जाएगा, या फिर आप BH3 का हाइड्रोलिसिस से बना सकते हो, तो भी एक फॉर्म हो जाएगा। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है? यस। नाउ मेरे दोस्त आगे आते हैं, आगे आते हैं, ये हाइड्रोजन बॉन्ड से कनेक्टेड होते हैं। BOH whole thrice जो है ये हाइड्रोजन बॉन्ड से एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। ये जो BO3 पार्ट है, ये जो BO3 पार्ट है, this BO3 parts are connected with hydrogen bonding. यहीं पे यहां पे लिखा हुआ है, देखोगे यहीं पे यहां पे लिखा हुआ है कि boric oxide is a weak monobasic acid. Boric acid ये क्या है, वीक मोनोबेसिक एसिड है। ये मोनोबेसिक एसिड कैसे है? जब इसको पानी में डालते हो तो क्या याद आ रहा है कि ये वाटर का H plus release करता है। जब इसको पानी में डालते हो तो BOH whole four minus बनाता है। जब इस बोरिक एसिड को आप क्या करते हो, पानी में डालते हो, एक सेकेंड कहां गया, यस, जब इस बोरिक एसिड को BOH whole thrice को आप क्या करते हो, पानी में डालोगे तो ये BOH whole four minus बना लेगा और साथ में H plus release करता है। ये H plus water से आता है मेरे दोस्त, तो ये मोनोबेसिक है, एक H plus release करा है, therefore it is a monobasic acid, ठीक है। तो ये वाला कंपाउंड आपको क्लियर हुआ कि बोरिक एसिड एक मोनोबेसिक एसिड है। और साथ में इंपॉर्टेंट है कि it is not a protonic acid. Protonic acid वो होता है जो खुद का H plus release करे, ये खुद का H plus release नहीं कर रहा है, this is not a protonic acid, ठीक है। नाउ यहां पे देखोगे but it acts as a Lewis acid obviously, क्योंकि इसके पास तीन बॉन्ड बन रहा है, तीन बॉन्ड बन रहा है, तो लुईस एसिड की तरह एक्ट करेगा। नेक्स्ट, तो ये देखो BOH होल थ्राइस, जब भी पानी में डालोगे तो BOH होल फोर माइनस, जो मैंने वहां रिएक्शन लिखी थी लिख दिया, ठीक है। अब ऑर्थोबोरिक एसिड को जब आप हीट करोगे तो क्या होगा, इस ऑर्थोबोरिक को जैसे ही आप हीट करते हो तो मेरे पास बनता है मेटाबोरिक एसिड, ठीक है ना। ऑर्थोबोरिक एसिड को जब आप हीट करते हो तो मेरे पास बनता है बेटा मेटाबोरिक एसिड, और जब आप स्ट्रांगली हीट कर देते हो तो आपके पास बोरिक एनहाइड्राइड बन जाता है, या बोरिक ऑक्साइड इसको बोलते हैं, दोनों ही फॉर्म होता है, या फिर इसको बोरिक ऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है। H3BO3 के अंदर ये जो है रिपीटेड लेयर्स होते हैं, BO ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग से कनेक्टेड होते हैं, ठीक है ना, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग से एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। यस, द डॉटेड लाइन जो है इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड दिखा रहे हैं। नेक्स्ट यहां पे आइए, आप क्या कर सकते हो इस BOH होल थ्राइस के बाद नीचे डाइबोरेन्स की बात करें। डाइबोरेन्स का प्रिपरेशन कैसे होता है ध्यान से सुने। It is prepared by treating boron trifluoride with LiAlH4 in diethyl ether. Industrial preparation है, ये हमेशा रिड्यूसिंग एजेंट से बनता है। boron का ट्राई हैलाइड ले लीजिए और उसको LiAlH4 से हीट कर दीजिए, पढ़ा रखा है। boron का ट्राई हैलाइड्स LiAlH4 से जब आप हीट करोगे तो ये देखो B2H6 का फॉर्मेशन देता है। सुनो, सामने वाले में क्या Li प्लस है? यस, तो क्या Li और यहां से F माइनस का प्रोडक्ट बनेगा LiF? यस। क्या यहां पे Al प्लस थ्री है तो क्या यहां से F बनेगा, तो AlF3 भी बनेगा? यस। तो यहां से Li और एल्यूमिनियम का प्रोडक्ट बनता हुआ नजर आ गया, तो बचा क्या सर? boron और हाइड्रोजन, तो B2H6 बनाएगा। नेक्स्ट आपको मैं बता दूं, boron और हाइड्रोजन ये B2H6 बनाएंगे। नेक्स्ट इज ये डाइबोरेन्स को और भी तरीके से बनाया जा सकता है, वो कैसे देखिएगा। इस डाइबोरेन को और भी तरीके से बनाया जा सकता है, सुनिएगा। मेरे पास है NaBH4, क्या है मेरे पास? NaBH4। अगर वो I2 से रिएक्ट करते हो तो आपके पास B2H6 diborane बनता हुआ नजर, मतलब B2H6 बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर आप मेटल हाइड्राइड से रिएक्शन करो, जितने भी रिड्यूसिंग एजेंट है, ठीक है ना, इन सबसे ये बना सकते हो आप क्या, B2H6 का फॉर्मेशन, ठीक है। डाइबोरेन का oxidation, diborane readily catches fire, जैसे ही इसको ऑक्सीजन देते हो डाइबोरेन, क्या आपको B2O3 का फॉर्मेशन करता है? डाइबोरेन को जैसे ही ऑक्सीजन देते हो तो क्या ये B2O3 का फॉर्मेशन करता है? यस। उसके बाद नीचे आइए, फिर से आइए, बोरेन्स आर रेडिली हाइड्रोलाइज्ड, ठीक है ना, ये बोरेन्स को जैसे ही वाटर दोगे वापस आपको बोरिक एसिड दे देता है। बोरेन का हाइड्राइड हो, बोरेन का हैलाइड हो, ये सब वाटर के अंदर BOH होल थ्राइस देते हैं, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट है कि डाइबोरेन जो है ये क्लीवेज रिएक्शन देता है। क्लीवेज रिएक्शन का मतलब जो आप समझ रहे हो बिल्कुल नहीं है, क्लीवेज रिएक्शन का मतलब होता है बेटा टूटना, ठीक है ना। तो आप देखो B2H6 को जब आप इस तरह के बेस से देते हो जो कि एक स्ट्रॉन्ग बेस है, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर और तीन मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, तो क्या होगा, ये B2H6 टूट जाते हैं, किसमें, मोनोमर में, BH3 BH3 में। तो ये BH3 और ये मिलके एडक्ट का फॉर्मेशन कर लेता है। This is called cleavage reaction. Dimer था, मोनोमर में टूट गया। अगेन बेटा CO, अगेन कार्बन के ऊपर लोन पेयर है, नेगेटिव चार्ज है, तो यहां पे ये क्या होगा, कार्बन के ऊपर लोन पेयर है, नेगेटिव चार्ज है, तो ये बेस है, तो ये क्या करेगा सर, इसको क्लीवेज करा देगा। तो बेस के साथ, लुईस बेस के साथ डाइबोरेन क्लीवेज रिएक्शन देता है, ठीक। यहां तक बात आपको समझ में आई। नेक्स्ट आप समझो रिएक्शन ऑफ अमोनिया विथ डाइबोरेन, अरे बहुत सही है अमोनिया विथ डाइबोरेन। बेटा अमोनिया विथ डाइबोरेन आप क्या करोगे, देखो ये बोराजीन का फॉर्मेशन करता है B three N three H six, ठीक है ना। boron जब बी टू एच सिक्स जो है ये आपको अमोनिया के साथ जब रिएक्ट करोगे तो आपके पास इस तरह का कंपाउंड बनता है, इस तरह का कंपाउंड आपके पास फॉर्म होता है, जिसको आप सिंपलेस्ट फॉर्म में ये लिख सकते हो B three N three H six, ठीक है ना, जिसको आप सिंपलेस्ट फॉर्म में B three N three H six आप फॉर्म कर सकते हो, ठीक, यस, जिसको आप सिंपलेस्ट फॉर्म में B three N three H six आप फॉर्म कर सकते हो। तो दिस इज व्हाट बेटा इनऑर्गेनिक बेंजीन या बोराजीन जिसको हम बोलते हैं। नेक्स्ट आते हैं, ठीक है, नेक्स्ट आते हैं आ, कि बी टू एच सिक्स का स्ट्रक्चर। नेक्स्ट आते हैं बी टू एच सिक्स का स्ट्रक्चर। तो बी टू एच सिक्स के स्ट्रक्चर में फिर से वही दो हाइड्रोजन बॉन्ड, दोनों हाइड्रोजन ब्रिजिंग में होता है, बाद बाकी सारे सेम प्लेन में होते हैं, एग्जैक्टली सिमिलर है। बी टू एच सिक्स का हमने बहुत आसानी से बहुत ज्यादा पढ़ रखा है, इसमें तो बहुत कम दिया है कि बेटा जो फोर टर्मिनल हाइड्रोजन है, बी टू एच सिक्स कैसा होता है, ये देखो सर, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, हाइड्रोजन नहीं sir, bridging bonding, bridging hydrogen बनाता है और दो चार हाइड्रोजन इस तरह से होते हैं। ये ब्रिजिंग हाइड्रोजन है ऊपर से भी और नीचे से भी, ठीक है, तो ये ब्रिजिंग हाइड्रोजन का काम कर रहा है ऊपर से भी और नीचे से भी। तो four terminal hydrogen and the two boron atoms lie in one plane. तो ये देखो बेटा, four terminal hydrogen and the two boron atoms same plane में लाई कर रहे हैं। Next is there are two bridging hydrogen atom, obviously एक ऊपर से जा रहा है एक नीचे से जा रहा है, out of the plane bridging hydrogen atom, इसी को हम बोलते हैं, ठीक है, yes. Now next is, next is ये जो boron also form a series of, boron also form a series of hydridoborate, ये क्या होता है? तो बेटा BH4 माइनस को हम बोल रहे हैं हाइड्राइडोबोरेट, ठीक है ना। Lithium and sodium tetrahydridoborates are known as borohydride. सुनिएगा, boron चार बॉन्ड बना सकता है, तो BH3 के साथ एक और H माइनस मिलके boron BH4 माइनस बना लेता है, ठीक है ना। अब देखो कोई भी हाइड्राइड ले लो जिसमें H माइनस हो, H माइनस के साथ अगर आप boron हाइड्राइड देते हो तो boron के पास ये H माइनस लेके BH4 माइनस कन्वर्ट हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, यस। सो नाउ यहां के बाद आपको और कुछ नहीं, यूजेज ऑफ boron है, ठीक है ना, यूजेज ऑफ boron है वो क्या है देख लीजिए आप एक बार। boron को बुलेट प्रूफ वेस्ट बनाने में काम में लिया जाता है, boron फाइबर्स को बुलेट प्रूफ वेस्ट बनाने में काम लिया जाता है, and light composite material from aircraft, ठीक है। उसके बाद जो मेटल बोराइड्स हैं ये प्रोटेक्टिव शील्ड बनाने में काम आते हैं जो इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल होते हैं। बोरेक्स और बोरिक एसिड जो है ये हीट रेसिस्टेंट ग्लास बनाने में काम आते हैं। उसके बाद जो बोरेक्स है ये शोल्डरिंग मेटल्स के लिए या heat scratch stain resistant, heat resistant scratch resistant glasses आते हैं, उसमें हम बोरेक्स का इस्तेमाल करते हैं। तो बोरेक्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो इस्तेमाल है वो है बुलेट प्रूफ वेस्ट में इस्तेमाल होता है। दूसरा कि ये प्रोटेक्टिव शील्ड न्यूक्लियर, जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स होते हैं वहां पे बहुत हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शंस होता है, तो वहां पे एक प्रोटेक्टिव शील्ड बहुत मजबूत बनाया जाता है, तो उसमें हम बोरेक्स का, मेटल बोराइड्स का इस्तेमाल करते हैं। और बोरेक्स और बोरिक एसिड जो है heat resistant scratch resistant glasses बनाने में काम आते हैं। So this is all about your boron family. इसके बाद बेटा carbon family स्टार्ट हो जाता है। आज का जो एनसीईआरटी था इनको हमने क्या कर लिया, 001, फिर से नमन, तो फिर से हमने नमन किया है। और मैं आपसे कुछ डाउट्स ले लेता हूं। और 10 बजे वाला सेशन, भाई साहब लंबा सेशन चला गया ना, या बट आप लोग बने रहे, दैट्स अमेजिंग। एक मिनट मैं चैट आपका देख लूं। ओ, ओ एक सेकेंड, क्या मैं गया, फंस गया क्या? रुको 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 रुको। यस यस यस, मैं आ गया, वापस आ गया, वापस आ गया। आपके कुछ डाउट्स हैं तो मैं जरूर लेना चाहूंगा। Yes, thank you, thank you everybody for the amazing response. Yes, तो ये कैसा लगा आपको ये जरूर बताएं नीचे कमेंट्स में, ठीक है ना। मैं आपके ऑफलाइन कमेंट्स को जरूर पढ़ूंगा, जरूर आ, जानना चाहूंगा कि कैसा लगा ये सेशन, क्या इस, इस तरह के सेशंस आपको देने चाहिए, नहीं देने चाहिए। वैसे आपने शेयर नहीं किया है तो ये गलत बात है, ठीक है। अभी इसको सब लोग अपने अपने इंस्टा हैंडल्स पे शेयर करेंगे, सब लोग अपने फेसबुक पे शेयर करेंगे और टैग जरूर करेंगे, ठीक है। Thank you so much for joining. और इसका पीडीएफ मैं डाल दूंगा, या तो इंस्टा बायो में डाल दूंगा या हर जगह कहीं भी डाल दूंगा, मतलब आप इंस्टा बायो चेक कर लेना, मैं डाल दूंगा वहां पे, ठीक है। ये एग्जैक्टली सेम पीडीएफ जिसमें आपको हाईलाइटेड हो सब कुछ, तो वो मैं आपको डाल दूंगा, ठीक है। या चलो मिले आपसे थोड़ी देर में फिर से 10 बजे। फिर एक सेशन है कि अगर आपने अभी से स्टार्ट करना चालू किया तो क्या होगा, देखते कि कुछ हो सकता है क्या। हम तो चाहते हैं बेटा कभी ना कभी कुछ ना कुछ ऐसा क्लिक कर जाए जिससे आपकी जिंदगी चेंज हो जाए और आप मेडिकल सीट, मेडिकल सीट लेके आओ, ठीक है। तो उसी के लिए वो सेशन है। Uh, if you want a structured course, my dear student, if you are looking for a structured course, then apply the code Bahubali and get personal mentorship. Thank you so much. Take care, guys. Bye-bye.